हेलो बच्चों, कैसे हैं? फर्स्ट क्लास। तो आज का बेटा बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक होने जा रहा है। आज हम लोग पढ़ाने जा रहे हैं बेटा आपको यूनिट डायमेंशन एंड मेजरमेंट। जानते हैं बेटा कि यह नीट और आईआईटी के लिए इतना इंपॉर्टेंट है कि यहाँ से ये क्या दो क्वेश्चन बहुत ही बहुत ही मतलब फिक्स है, बिल्कुल आना ही आना है। तो यह आपका कंसेप्ट बेटा मैं एकदम बिल्कुल जीरो से लेने जा रहा हूँ। पहले से जानकारी है तो भी ठीक, नहीं है तो भी ठीक बेटा, कोई डोंट डोंट प्रॉब्लम बेटा। एकदम बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करने जा रहा हूँ कि यूनिट किसे कहते हैं, डायमेंशन किसे कहते हैं ना बेटा। बिल्कुल जीरो से किलोग्राम क्या होता है, मीटर क्या होता है, एकदम बिल्कुल यहाँ से शुरू करने जा रहे हैं, बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का थोड़ा भी, हाँ बिल्कुल पक्का। तो एकदम जीरो से शुरू करने जा रहा बेटा, जम करके वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट देखिएगा बेटा। यह दो लेक्चर में हम आपको पूरा पूरा का पूरा मतलब जीरो से लेकर के टॉप लेवल तक बेटा, ये मीन्स मीन्स कि जीरो से लेकर के IT advance level तक का बेटा पूरा ज़बरदस्त मैं आपको बताऊंगा दो लेक्चर में। लेकिन ये पहला लेक्चर है बेटा, यह यूनिट एंड डायमेंशन का बेटा पहला लेक्चर है, तो बिल्कुल इसको जीरो से शुरू करेंगे बेटा। जो अभी कोशिश मैं करूँगा कि मैक्सिमम इसी में सब कुछ कवर हो जाए, बचेगा तो इसको जो है हम लोग दो पार्ट में करेंगे बेटा। तो आज पहला फर्स्ट लेक्चर है यह, तो शुरू से लेकर के लास्ट तक खूब अच्छी तरह से पढ़िएगा। p100physics, मैं S D Pandey, S D P sir. Okay बेटा, first of all this is the most important, yes most and most important chapter for you. Okay, one question is fix from here. तो बेटा, तो सबसे पहला पॉइंट है बेटा कि फिजिकल क्वांटिटी कहते किसको है। ये एकदम जीरो से सीखेगा, बिल्कुल बेस अपना बहुत ज़बरदस्त बनाइए। फिजिकल क्वांटिटी किसको कहते हैं बेटा? फिजिकल क्वांटिटी के यदि हमको डिफिनीशन देना है बेटा तो हम लोग क्या लिखेंगे फिजिकल क्वांटिटी के डिफिनीशन के लिए बेटा? देखिए फिजिकल क्वांटिटी होती क्या है, जो भी हमारे सामने, जो भी चीज़ें हमारे सामने हमको दिखाई पड़ती है बेटा, वे सब कोई ना कोई फिजिकल क्वांटिटी है। कोई किसी भी चीज़ का, जैसे मान लो बेटा कि लंबाई हमको नापना है, किसी किलोग्राम नापना है ना बेटा, आ, कुछ या समय है हम सेकंड देख रहे हैं बेटा, यानी कि ये सारी चीज़ें जो भी कुछ दिखाई देती है बेटा वो सब फिजिकल क्वांटिटी है। जैसे all things which can be expressed ना, वे सभी की सभी चीज़ें जिनको हम लोग एक्सप्रेस कर सकते हैं, किसके कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं भाई, according to law of the physics, यानी कि जिन चीज़ों को, जिन सब, जिन चीज़, जो भी चीज़ें हम हमको दिखाई पड़ती हैं बेटा, और जिनको हम फिजिक्स की लॉ के अनुसार उनको हम डिस्क्राइब कर सकते हैं, उनको एक्सप्लेन कर सकते हैं according to law of the physics, all that things is known as physical quantity. ये सभी की सभी चीज़ें क्या कहलाती है बेटा, फिजिकल क्वांटिटी कहलाती है। तो आप एक लाइन में क्या लिखेंगे बेटा, आप लिखे, लिखेंगे कि ऑल थिंग्स ना बेटा, देखिए all things which can be expressed on the basis of the law of the physics, यानी कि वो सभी की सभी चीज़ें जिनको हम फिजिक्स की लॉ के अनुसार एक्सप्रेस कर सकते हैं किसी भी फॉर्म में, वे सभी की सभी चीज़ें फिजिकल क्वांटिटी कहलाती हैं। जैसे, जैसे बेटा, जैसे मान लीजिए कि किलोग्राम है, मीटर है, सेकेंड है, ये सब की सब क्या है, फिजिकल क्वांटिटी है। अब इसके अलावा, इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे हम कहते हैं कि हम फोर्स लगा रहे हैं, हाँ, वेलोसिटी है, एक्सेलरेशन है, तो जो भी कुछ भी आप बोलते हैं बेटा, जो भी कुछ बोलते हैं जो फिजिक्स लॉ के अनुसार आया हुआ है, वो सबका सब क्या है, वे सब की सब चीज़ें क्या बेटा, वे सब की सब चीज़ें फिजिकल क्वांटिटी कहलाती हैं। All things which can be expressed on the basis of the law of the physics are called the physical quantity. तो उन सभी चीज़ों को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, फिजिकल क्वांटिटी बोलते हैं। ओके, अब जरा देखो बेटा, अब फिर कहते हैं कि यूनिट क्या होता है भाई, यानी चैप्टर का नाम है dimension, unit, physical quantity, measurement, ये सब क्या है। चलिए बेटा, अब हम सवाल है बेटा कि यूनिट क्या होती है। तो जो भी फिजिकल क्वांटिटी होती है ना, जो भी फिजिकल क्वांटिटी, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी है, तो उसको एक पहचान दी जाती है, एक आइडेंटिटी दी जाती है उसको। जैसे हम लोग अपना ना नाम क्या आगे लगाते थे, Pandey, S D P sir, S D Pandey sir, Pandey, ये पांडे लगा हुआ ना, एक आइडेंटिटी हम दे रहे हैं ना अपने आप को कि हाँ हम कौन हैं। तो ठीक ऐसे ही बेटा फिजिकल क्वांटिटी में भी बिल्कुल एकदम पक्का एकदम यही हिसाब किताब वहाँ पर भी है, वहाँ पर भी है। जैसे कि क्वांटिटी ना वो कितना है ये अलग ही बात हो गई, वो तो उसी न्यूमेरिकल वैल्यू हो गया, मैग्नीट्यूड हो गया। अब वह किस बिरादरी में रहता है बेटा ना, बिल्कुल एकदम सिंपल वे में कि वह किसमें है, तो उसी को हम लोग कहते हैं बेटा ना, जैसे हम लोग अपने में देखते हैं कि कास्ट और ये और वह, तो ठीक वैसे ही वहाँ पर बेटा उसको आइडेंटिटी हम देते हैं, उसको कहते हैं यूनिट ना बेटा। तो देखो, तो अब हम लोग कहते हैं कि कैसे डिफाइन करेंगे हम लोग, साइंटिफिक वे में कैसे बोलेंगे इस बात को, तो कहेंगे कि identities given to these physical quantity, यानी किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को बेटा जो हम उसको आइडेंटिटी देते हैं ना, जैसे मान लीजिए बेटा फोर्स है, तो फोर्स को हमने आइडेंटिटी क्या दिया है, न्यूटन में बोला गया, यानी कि फोर्स को किस में रिप्रेजेंट करना है, फोर्स, फोर्स की कुछ वैल्यू होगी, मान लीजिए टेन न्यूटन, तो अब दस तो हो गया बेटा, दस तो न्यूमेरिकल वैल्यू हो गई, और न्यूटन, अब ये न्यूटन क्या बता रहा है बेटा, एक आइडेंटिटी पहचान दे रहे हैं, अच्छा न्यूटन रहेगा तो हम जान जाएँगे कि न्यूटन रहेगा तो अच्छा फोर्स होगा। मीटर पर सेकेंड, अब हमको एक हमने पहचान दे दिया, उसको आइडेंटिटी दे दिया बेटा, तो मीटर पर सेकेंड यानी कि हमने एक आइडेंटिटी दिया उसको, किसी चीज़ को, न्यूमेरिकल वैल्यू को हमने ये फाइव लिखा हुआ है, मान लो बेटा कि हमने किया फाइव एम्पियर, तो फाइव तो न्यूमेरिकल वैल्यू हो गई। अब एम्पियर हमने एक आइडेंटिटी दिया ना उसको, तो यानी कि हर फिजिकल क्वांटिटी को हम कोई ना कोई एक आइडेंटिटी देते हैं, तो जो आइडेंटिटी हम देते हैं बेटा उसको रिप्रेजेंट करने के लिए that identity is known as unit. Okay, तो therefore what is the best definition of the unit? So therefore you can say that identities given to these physical quantities for representation are called unit. यानी कि किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को जो हम आइडेंटिटी देते हैं बेटा उसके न्यूमेरिकल वैल्यू के बगल में, यानी कि कितना मैग्नीट्यूड और वह आइडेंटिटी उसकी, उसी को हम क्या बोलते हैं बेटा, उसको हम कहते हैं यूनिट। यानी कि मैग्नीट्यूड के साथ जो लगता है उसको हम उसको कहते हैं यूनिट। जैसे दस एम्पियर, तो ampere is the unit and ten, ten is the magnitude. Okay बेटा, चलो अब बात रही बेटा कि टाइप्स ऑफ यूनिट। देखो बेटा वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त है, वीडियो बहुत ही इतना अच्छा अच्छा, बाद में भी न्यूमेरिकल है, आगे न्यूमेरिकल है बेटा, बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है बेटा। यदि आपने अच्छी तरह से वीडियो समझ लिया, पढ़ लिया है, दो पार्ट में रहेगा वीडियो, दोनों वीडियो बेटा, बट लाइफ में कभी भी, लाइफ में बेटा कभी भी डंके की चोट पे मैं कहता बेटा कि लाइफ में कभी भी आपका यूनिट मेजरमेंट और डायमेंशन का यह चैप्टर जो आप देख रहे हैं बेटा, यह चैप्टर का कभी भी कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं हो सकता किसी भी इंडिया के एग्जाम में बेटा, दावे के साथ एक भी क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। फटाफट करेंगे साथ, बस थोड़ी सी मेहनत कर दीजिए, बस कॉपी लो, पेन ले बेटा, कॉपी ले लो, थोड़ा अच्छी तरह समझते जाइएगा, ठीक है बेटा। और ऐसे ही पूरा फिजिक्स दे रहा हूँ बेटा, पूरी physics P hundred physics पर लोड कर रहा हूँ बेटा, हर चैप्टर ऐसे ही है, सब एक से आले आले, सब ऐसे ज़बरदस्त चैप्टर है बेटा। चलो फिलहाल अब नाउ द क्वेश्चन कि types of the unit and physical quantities. देखो बेटा यह यूनिट और ये फिजिकल क्वांटिटीज कितने टाइप की, ये सवाल यह है कि होती हैं, कितने टाइप की होती है बेटा। चलो तो ये सिंपल पार्ट बेटा, बहुत ही आसान सा सब पोर्शन है ये थ्योरेटिकल, तो जल्दी जल्दी फास्ट मैं आपको फिनिश कर देता हूँ बेटा। हाँ आप एक बार कॉपी में सब रिवाइज कर लीजिए, आपकी कॉपी में नोट्स बनाते जाइएगा। तो बेटा अब सवाल ये है कि यह कितने टाइप के होते हैं, तो there are two types of the physical quantity. देखो बेटा क्या कितने टाइप की, दो टाइप की फिजिकल क्वांटिटीज होती हैं बेटा, दो टाइप की physical quantities. Okay, so two types are the physical units. देखो बेटा दो तरह की फिजिकल क्वांटिटी होती हैं, इसलिए क्या हुआ कि फिजिकल क्वांटिटी को जो रिप्रेजेंट करने के लिए बेटा मैग्नीट्यूड बगल में लगाते हैं आइडेंटिटी, उसी को हम लोग यूनिट बोलते हैं। तो अब फिजिकल क्वांटिटी जब दो तरह की हो गई तो यूनिट भी कितने बार टाइप के होंगे बेटा, दो तरह के होंगे। क्लियर। अब कौन कौन, तो नंबर वन पे है, नंबर वन पे क्या बेटा, देखो नंबर वन पर क्या बेटा, नंबर वन पर है fundamental, fundamental physical quantity and fundamental units. बेटा फंडामेंटल यानी कि मूल रूप में जो है, जो किसी की सहायता के बिना बने हुए हैं, जो सेल्फ है ना, सेल्फ है मतलब वो किसी की हेल्प से नहीं बने हुए, उनके साथ में कोई और नहीं है ना, तो उनको बेटा कहते हैं फंडामेंटल, यानी कि those which are independent on the other and works as fundamental quantities ना बेटा, यानी कि जो किसी दूसरे के साथ ना मिले। जैसे बेटा मान लो किलोग्राम बोल रहे हैं हम लोग, किलोग्राम, तो किलोग्राम बोला तो kilogram only kilogram, this is the identity is the kilogram, और वह किसी भी चीज़ पर दूसरे के साथ डिपेंड नहीं कर रहा है। जैसे मान लो बेटा कहना है कि वन आवर, एक घंटा, तो घंटा आवर किसी दूसरे के साथ डिपेंड नहीं कर रहा, किसी दूसरे चीज़ों पे डिपेंड नहीं कर रहा है, इंडिपेंडेंट है ना। अच्छा, जैसे कुछ भी दे ले, जैसे मान लीजिए आज कहा जाए मीटर पर सेकेंड, तो दो आ रहे हैं, मीटर और पर सेकेंड, यानी सेकेंड भी है मीटर भी है। कहा जाए न्यूटन, तो न्यूटन में न्यूटन बेटा वो किससे मिलकर बना हुआ है, ये जानते बेटा कि यह बराबर यम में, यानी कि वहाँ एक्सेलरेशन भी है, मास भी है, टाइम भी है, सब है उसमें, तीन से मिलकर बना हुआ है। इसका मतलब ये हुआ बेटा कि दो तरह की क्वांटिटी होती है, एक तो वह कि जो अकेले होती है सेल्फ ना, और एक होती है वह जो दूसरे से मिल करके दो तीन से मिलकर बनी होती है वो। तो जो अकेले होती है बेटा, यानी कि जो सेल्फ होती है, यानी कि जिसकी आइडेंटिटी में किसी दूसरे का सहयोग नहीं होता है, जो सेल्फ इंडिविजुअल आइडेंटिटी वाली होती है, उसको कहते हैं fundamental. Those which are independent, यानी कि जो किसी अन्य पे डिपेंड ना करता हो बेटा, on the other and works as the fundamental quantities ना बेटा। Root quantities identity given to it is called the fundamental units ना बेटा। तो ऐसे, ऐसे जो ऐसे जो क्वांटिटी होती है उसको कहते हैं फंडामेंटल क्वांटिटी, और जो उनके साथ यूनिट लगी होती है बेटा उसको कहते हैं फंडामेंटल यूनिट कहते हैं बेटा। ओके, अब सवाल यह है कि ये कितने होते हैं। अब बेटा आपके सामने है, देखिए अब ये फंडामेंटल क्वांटिटी जो हम लोग की फिजिक्स में है बेटा, जो पढ़ना है हम लोगों को रहता है, उसमें सेवन होते हैं, सात कुल होते हैं। तुरंत लिस्ट बना लीजिए आप भी, तो सात होते हैं बेटा। देखिए क्वांटिटी ना, देखो बेटा क्वांटिटी कौन कौन होते हैं, तो जरा देखिएगा क्वांटिटी एंड फंडामेंटल यूनिट्स ना बेटा। तो क्वांटिटी में कौन कौन है, नंबर वन पे सबसे पहले जो बेटा नंबर वन पे जानते हो मास। अब देखिए अब मास अकेले है, इसके साथ में कोई और नहीं है ना। देखिए मास, और मास को कैसे लिखो बेटा, इसका यूनिट क्या हो गया, तो इसकी यूनिट हो गई किलोग्राम, और रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, के जी बेटा, कैसे रिप्रेजेंट करेंगे आप, के जी से रिप्रेजेंट करेंगे। अब जैसे नंबर दो पर कौन सा बेटा, देखिए ये fundamental units and fundamental units and fundamental quantity. तो देखो बेटा यहाँ पर फंडामेंटल क्वांटिटीज है और यहाँ फंडामेंटल यूनिट्स, हम लोग की ये फंडामेंटल यूनिट्स फंडामेंटल क्वांटिटीज का लिस्ट। अब जरा देखिए आप नोट कर लें, नंबर वन पे कौन है बेटा, मास। नंबर दो पर कौन है, लेंथ, लंबाई बेटा। अब लंबाई इसके साथ में देख रहे हैं कोई और नहीं है, तो अब इसका यूनिट क्या होगा बेटा, कि मीटर। कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, एम से रिप्रेजेंट करेंगे। टाइम सेकेंड कैसे रिप्रेजेंट करें बेटा, स्मॉल एस से रिप्रेजेंट करेंगे। अभी हम डायमेंशन आगे देखा जाएगा, अभी अभी केवल यहाँ यूनिट बस देख रहे हैं पहले हम लोग। तो टाइम सेकेंड जो बेटा कैसे लिखेंगे, सेकेंड यस केवल लिखेंगे स्मॉल एस। टेम्परेचर, टेम्परेचर बेटा केल्विन ना, तो टेम्परेचर में कभी कभी थीटा भी लिखते हैं बेटा, कहीं कहीं पर देखेंगे तो थीटा भी लिखा रहता है, जनरली केल्विन यूज करते हैं, लेकिन कभी कभी थीटा भी लिख देते हैं, तो इसलिए अभी डायमेंशन में, डायमेंशन में लिखते हैं बेटा, लेकिन यहाँ तो केल्विन ही रहेगा ना, डायमेंशन में कभी कभी थीटा लिखते हैं, तो वहाँ देखेंगे अभी बाद में डायमेंशन देखा जाएगा। तो बेटा अच्छा टेम्परेचर हो बेटा। अब इलेक्ट्रिक करंट ना बेटा, पाँचवें नंबर कौन है, इलेक्ट्रिक करंट, क्या है यूनिट इसका, इसका एम्पियर। मैं कि कोई भी देखिए सब इंडिविजुअल हैं, अकेले हैं सब, इनके किसी के साथ में कोई और नहीं है, दो से मिलकर नहीं बने हुए हैं बेटा। तो अब देखिए इलेक्ट्रिक करंट हो गया। अब नंबर, अगला नंबर देखिए बेटा, नंबर सिक्स पर देखिए लुमिनस इंटेंसिटी। लुमिनस इंटेंसिटी क्या बेटा? कैंडिला। अभी हम आगे डिफाइन किए हुए बेटा, अभी, अ, वो मीन्स सबका डिफिनीशन की क्या होते हैं सब। तो लुमिनस इंटेंसिटी का क्या है बेटा? कैंडिला। सी डी से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको रिप्रेजेंट करना रहेगा तो सी और स्मॉल डी रहेगा बेटा ना। अच्छा, amount of substance, amount of substance क्या होता है बेटा? मोल ना। जब आप ऐसे लिखिएगा बेटा तो ये यहाँ पर ना बेटा, जब आप लिखिएगा मोल तो एम ओ एल रहेगा, जब यूनिट में लिखेंगे तब तो बेटा, और ऐसे यहाँ पर लिखते हैं तो इसे मोल, मोल बोलेंगे। हो बेटा। अब ये तो ये रहा फंडामेंटल, तो कुल कितने फंडामेंटल क्वांटिटी है बेटा? तो there are seven fundamental quantities, कुल सेवन फंडामेंटल क्वांटिटीज है बेटा। चलिए अब जरा देखना, अब पॉइंट है कि derived fundamental, fundamental quantities and units ना बेटा। डिराइव्ड यानी नाम से ही क्लियर है बेटा, डिराइव्ड, डिराइव्ड यानी कि वो डिराइव किया गया है, यानी कि एक से बजाय दो होंगे, तीन होंगे, चार होंगे, पाँच होंगे ना, यानी कि एक से ज़्यादा होंगे, मिल करके बना होगा। तो ऐसे फिजिकल क्वांटिटी और ऐसी, ऐसे फिजिकल क्वांटिटी और उनके यूनिट्स ना बेटा, तो all these physical quantities except these seven, यानी इन सात के अलावा ना, कॉल्ड डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज। अब जो बाकी इन सात के अलावा जो भी फिज-, जो भी आपको, अ, फिजिकल क्वांटिटी मिलेगी फिजिक्स में, और जो भी फिजिक्स में चाहे केमिस्ट्री में, और या चाहे, आ, ना बेटा, और जो भी फिजिकल क्वांटिटी मिलेगी इन सेवन के अलावा, वो सब की सब क्या कहलाएगी? डिराइव्ड, डिराइव्ड, अ, फिजिकल क्वांटिटी कहलाएगी, और उनका यूनिट डिराइव्ड यूनिट कहलाएगा ना बेटा। चलिए, तो called, uh, called derived physical quantities and, and identities given to it represent the derived unit. Okay बेटा, यानी कि यूनिट दो प्रकार की हो गई। नंबर वन कौन सा बेटा? फंडामेंटल यूनिट, और नंबर दो, नंबर दो कौन सा? डिराइव्ड यूनिट ना। चलो बेटा अब जा देखिए और आगे बेटा, अब सम एग्जाम्पल्स ना बेटा, अब हम सब एग्जाम्पल लिया जाए। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लीजिए बेटा कि डिराइव्ड यूनिट का, डिराइव्ड यूनिट क्या होते हैं बेटा, उनका एग्जाम्पल थोड़ा सा बहुत सिंपल सी बातें। वेलोसिटी, अब वेलोसिटी हमको लिखना बेटा तो हम लोग लिखते हैं वेलोसिटी को क्या, डिस्टेंस अपॉन टाइम लिखते हैं, लिखते हैं बेटा। और जब डिस्टेंस अपॉन टाइम लिखेंगे तो डिस्टेंस का क्या होगा यूनिट, मीटर, टाइम का सेकेंड, तो क्या इसे लिखेंगे मीटर पर सेकेंड। अब मीटर भी है सेकंड भी है, दोनों ये, ये अभी देखो बेटा, ये भी फंडामेंटल है, मीटर भी फंडामेंटल है और ये यस भी फंडामेंटल, सेकंड भी फंडामेंटल है, तो दो फंडामेंटल से मिलकर बना हुआ है, इसलिए एक ऐसा यूनिट है बेटा, डिराइव्ड यूनिट है। एक्सेलरेशन लिखना है हमको तो delta V upon delta T लिखे हुए, यानी कि मीटर पर ऊपर वाला का मीटर पर सेकंड और नीचे भी सेकंड आ गया बेटा, यानी कि मीटर और सेकंड यहाँ पर है, यानी कि ये भी किससे बना हुआ बेटा, सेकंड इसमें देखो बेटा दो बार है, मीटर एक बार है, यानी कि ये भी किससे मिलकर बना हुआ है, दो से मिलकर बना हुआ है, तो ये कैसा है, डिराइव्ड यूनिट है। ओके बेटा, देखिए अब यहाँ पर देखिए ये अलग अलग फंडामेंटल है, मीटर भी फंडामेंटल है, सेकंड फंडामेंटल है, लेकिन बेटा अब ये दो से मिलकर बना, दो फंडामेंटल से मिलकर बना हुआ है, इसलिए क्या कहलाएगा, डिराइव्ड।
ओके, जस्ट ऐसे ही अब देखो बेटा यहाँ पे अब फोर्स लिखे है बेटा, एफ बराबर एम में हम लोग लिखे हुए हैं ना, तो फोर्स में देखो बेटा किलोग्राम भी है, मीटर भी है, सेकंड भी है, ये क्या है बेटा, ये सभी फंडामेंटल है, लेकिन पूरा मिला करके क्या हो गया है, डिराइव्ड। अब ये पूरे को हम क्या कहेंगे बेटा, अब ये डिराइव्ड है ना, ये डिराइव्ड है, यानी कि कई, आ, तीन, आ, फंडामेंटल से मिलकर बना हुआ। जस्ट ऐसे ही बेटा यहाँ पर है, लिखना है हमको वर्क, तो क्या लिखते हैं, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। अब फोर्स में बेटा देखो फोर्स न्यूटन ना इंटू मीटर, और न्यूटन खुद ही क्या होता है बेटा, kilogram metre per second square होता है बेटा, और इंटू एक, आ, मीटर से, आ, फिर आपका मल्टीप्लाई किए हुए हैं ना, तो यानी कि क्या हो, ये भी क्या हुआ बेटा, ये भी कैसा है, डिराइव्ड। ओके बेटा, चलिए और आगे देखा जाए क्या है। चलिए बेटा अगले पेज पर चलते हैं, नेक्स्ट पेज पर देखते हैं क्या बेटा, आ जाओ। अब नेक्स्ट पेज पे है बेटा कि representation of the physical quantities. कहीं पर भी हम किसी भी फिजिकल क्वांटिटीज को बेटा कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो फिजिकल क्वांटिटीज अभी देखा जैसे हम लोग कह रहे हैं कि कहीं पर भी अब क्या रहा, हमको कहना है कि कहीं वेलोसिटी को रिप्रेजेंट करना है तो हम क्या कहेंगे, दस मीटर पर सेकेंड, दो मीटर पर सेकेंड, कुछ भी, यानी कि एक, एक ना बेटा कहीं पर भी एक क्या रहेगा उसमें, न्यूमेरिकल वैल्यू। किसी भी जब फिजिकल क्वांटिटी को आप रिप्रेजेंट करेंगे तो एक उसके साथ रहेगा न्यूमेरिकल वैल्यू और उसके साथ फिर रहेगा क्या, उसकी आइडेंटिटी। दो चीज़ें साथ रहती हैं, न्यूमेरिकल वैल्यू और उसकी आइडेंटिटी रहती है बेटा ना। अब जरा देखिएगा न्यूमेरिकल वैल्यू कुछ भी हो, मान लिया कि उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू एन है मान लिया, और यहाँ पे आइडेंटिटी है उसको यूनिट बोलते हैं बेटा, उसी को यूनिट कहते हैं, तो यूनिट के लिए हमने यू लगा दिया। यानी कि किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को जब रिप्रेजेंट करना होगा तो आप कैसे रिप्रेजेंट करिएगा, मैग्नीट्यूड इनटू जस्ट उस बगल में क्या, उसकी यूनिट, यानी कि जो उसको यूनिट दी गई है बेटा ना। तो यह इंटरनेशनल, इंटरनेशनल जो एक ऑर्गेनाइजेशन है बेटा, जो, आ, सबके लिए फिक्स किया हुआ, मैं आगे भी बताऊंगा, तो जो फिक्स किया गया है बेटा कि किसका क्या है, किसका क्या डेफिनेशन है ना बेटा, तो वह एक आइडेंटिटी सबको फिक्स है पूरे विश्व में, वह एक ही चलता है ना। तो चलिए, तो मैग्नीट्यूड हो गया बेटा, और इंटेंसिटी you का मतलब यू क्या हो गया बेटा, उसकी आइडेंटिटी हो गई। तो क्या बन गया, ये हमारा बन गया पूरा रिप्रेजेंटेशन, किसी फिजिकल क्वांटिटी को हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। अब देखो बेटा ये चीज़ें हैं, जानते हो कि यह एन, एन क्या है, न्यूमेरिकल वैल्यू, यू क्या है, यू है उसका यूनिट। तो न्यूमेरिकल वैल्यू और यूनिट ये दोनों, ये दोनों बेटा देख रहे हैं ना, ये दोनों, ये हमेशा दोनों का प्रोडक्ट हमेशा कांस्टेंट रहता है। इसका मतलब ये हुआ कि कभी भी यदि यूनिट छोटी होगी तो न्यूमेरिकल वैल्यू बड़ी होगी, सिंपल सी बात है, बड़ी होगी। फॉर एग्जाम्पल यदि हम सेंटीमीटर कहें कि एक सेंटीमीटर, तो एक centimetre one, numerical value is one centimetre में, मैं कहूँ कि मिलीमीटर में चेंज करूँ तो एक सेंटीमीटर के बराबर क्या हो गया, टेन मिलीमीटर, तो टेन, अब न्यूमेरिकल वैल्यू बढ़ गई और यूनिट छोटी हो गई। तो सेंटीमीटर को जब हमने बदला बेटा आ, मिलीमीटर में, यानी कि जब यूनिट छोटी होती है तो न्यूमेरिकल वैल्यू बड़ी होती है। कहीं पर भी लिखा हुआ, जैसे मान लीजिए सपोज that कि लिखा हुआ कहीं पर वन के जी, तो वन के जी लिखा हुआ बेटा, ओके, तो वन के जी के जी, ओके। अब मान लो ग्राम हम लिखना है तो चीज़ वही है, क्वांटिटी वही है, अमाउंट उतना ही है, लेकिन यदि हम उसको दूसरे जब यूनिट में लिखेंगे, छोटे यूनिट में लिखा, किलोग्राम के बजाय हमने ग्राम में लिखना, तो अब कितना हो गया वन थाउजेंड किलोग्राम, यानी कि कितना हो गया वन थाउजेंड टाइम्स बढ़ गया, इंक्रीज कर गया, यानी कि यूनिट छोटी हुई तो न्यूमेरिकल वैल्यू बढ़ी, यानी कि N U, mind here, product of this, <clears throat> जो बेटा प्रोडक्ट ऑफ एन यानी numerical magnitude and the unit, product of these two will always constant. Okay बेटा, चलिए अगला पॉइंट कह रहा है कि does not change due to any, मतलब कह रहा बेटा कि ये जो वैल्यू होती है एन यू का मान ना, तो it does not change by any due to any physical condition, यानी कि कभी भी किसी भी फिजिकल परिस्थितियों में फिजिकल कंडीशंस यानी कि टेम्परेचर, प्रेशर, ह्यूमिडिटी ना बेटा, तो इन सब चीज़ों से प्रेशर ना, वॉल्यूम, टेम्परेचर, इन सब चीज़ों से कभी भी फिजिकल क्वांटिटी और उसके यूनिट पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ठीक बेटा। अच्छा, अब कन्वर्जन, कन्वर्जन यानी कि जैसे अभी हम करें किलोग्राम को हम लोग ग्राम बदल रहे हैं, तो कन्वर्जन के लिए क्या करते हैं बेटा, तो ये क्या always since N U is always constant ना बेटा, N U equal to always constant चूंकि होता है बेटा, तो since N U equal to always constant, therefore you can write N one U one equal to N two U two, yes this is always constant. अब बेटा अगला point, when, when physical quantity is represented in other smaller और द, uh, बिगर सिस्टम, यानी कि जब भी कभी बेटा कन्वर्जन करना होगा तो हम इसी फार्मूले का क्या करेंगे, हम लोग यूज करेंगे। ओके बेटा, अब चलिए, अब है बात यह है बेटा कि सिस्टम ऑफ द यूनिट, यानी कि कितने प्रकार के, कितने प्रकार के जो है सिस-, यूनिट कितने सिस्टम है। चलिए अब कुल यूनिट के जो सिस्टम है बेटा कि there are only four systems in the universe, in the nature, यानी कि कुल चार प्रकार के सिस्टम है बेटा पूरे विश्व में, या चार प्रकार के कुल सिस्टम चलते हैं। जैसे सी जी एस यानी क्या, सेंटी, सेंटीग्राम, सेंटीमीटर, ग्राम बेटा, सेंटीमीटर, ग्राम, सेकेंड, फुट बेटा, foot, pound, second, metre, kilogram, second, और ये बेटा एस आई यूनिट, यानी फुट पाउंड सेकेंड बेटा तो हम लोग चलता नहीं है, तो ब्रिटेन में चलता है ना बेटा, यह है ब्रिटेन में जनरली, ये ब्रिटेन में चलता है फुट पाउंड सेकेंड बेटा, ब्रिटेन में चलता है, शायद अमेरिका में भी कुछ चलता है, या कुछ अमेरिका में भी चलता है, लेकिन यहाँ पर अमेरिका में भी, अमेरिका में भी कुछ चलता है वहाँ पर भी, लेकिन, लेकिन यह सी जी एस, सी जी एस बेटा तो हम लोग अपने इंडिया में भी चलता है, लेकिन जनरली इंडिया में हम लोगों के यहाँ ये सिस्टम चलता है एम के एस, यानी सी जी एस भी यूज़ किया जाता है बहुत लिटिल अमाउंट में, लेकिन यह एम के एस सिस्टम चलता है और एस आई यूनिट चलता है बेटा। अच्छा, अब सवाल यह है बेटा कि एस आई यूनिट क्या होता है।
तो system of the international unit यानी कि नाम रखा गया बेटा, यह मीटर किलोग्राम सेकंड वगैरह नहीं इसमें यूज किया गया है, यह एक ऑर्गेनाइजेशन जो संस्था है उस संस्था के नाम पर रखा हुआ बेटा कि सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल यूनिट, एक जगह का नाम बेटा, उस जगह पर जहाँ पर, हाँ, जहाँ जगह जहाँ पर ये बनाया गया था बेटा, जहाँ पर ये शिफ्ट किया गया था इस चीज़ को, उस नाम पे ये रखा गया था, उसी समय रखा गया था क्या कि सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल यूनिट ना बेटा। तो इसको बोलते हैं एसआई का फुल फॉर्म क्या होता है, तो सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल यूनिट होता है बेटा। जनरली इसको कहते हैं कि system of international D unit कहते हैं यहाँ पर ना, लेकिन डी कभी कभी नहीं बोला जाता है, तो इसे शॉर्ट में बोल दीजिए काम चल जाता है कि system of the international units बोलते हैं बेटा। ओके बेटा, तो ये चार सिस्टम चलते हैं। हम लोग क्या जनरली हम लोग क्या यूज़ करते हैं बेटा, तो हम लोग एम के एस सिस्टम में सारी चीज़ें लेन देन जो भी होता है हम लोग एम के एस सिस्टम में मीटर किलोग्राम सेकंड ही यूज़ करते हैं। और कुछ कुछ जगहों पर देखते होंगे न्यूमेरिकल आप सॉल्व करते हैं तो सी जी एस भी लिख कर आता है ना। और यह यही जो यह अच्छा बेटा इस भी और यह भी, अभी हम कह सकते हैं बेटा कि यह और यह ना, ये दोनों यदि मिला लिया जाए तो हम लोग की एस आई यूनिट यही बन जाती है ना बेटा। अच्छा अब देखो बेटा, तो ये जनरल यानी कि पूरा, अ, सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल यूनिट बेटा, एस आई दोनों को मिला, एम के एस और सी जी एस है बेटा, ये दोनों मिला करके आप कह सकते हैं कि एस आई यूनिट है, यही हम लोग यूज करते हैं बेटा। अब कह रहा है कि यस बेटा, तो दीज इंटरनेशनल बेटा, तो this is internationally accepted general conference of the weight and ना बेटा मेजर। तो बेटा यह एक एस एम बेटा यह एक ऑर्गेनाइजेशन है, general conference on the weight and, uh, measure, एक कॉन्फ्रेंस हुआ था बेटा पेरिस में, और वहाँ पर इसको एक्सेप्ट किया गया बेटा, ये चार को, चार को मान्यता मिली हुई है। ओके बेटा, चलो अब अगला पॉइंट क्या बेटा, देखो एस आई यूनिट क्या होती है, चलिए अब डिटेल। अब एस आई यूनिट क्या होता है बेटा, तो देखो तो इसे कहते हैं कि सिस्टम ना बेटा, सिस्टम इंटरनेशनल डी यूनिट बोलते हैं बेटा, सिस्टम इंटरनेशनल डी यूनिट बोलते हैं ना। ये फ्रांसीसी भाषा में यहाँ पर उस जगह के नाम, नाम यहाँ रिप्रेजेंट करते हैं, तो पूरा नाम नहीं लिखते, शॉर्ट में लिख देते हैं ना बेटा। तो कहते हैं कि सिस्टम इंटरनेशनल डी यूनिट बोलते हैं बेटा। This is the universally accepted unit ना बेटा। और कब इसको एस आई यूनिट को एक्सेप्ट किया गया बेटा, 1960 में। अब इसने ना बेटा, अच्छा इट शुड हैव, यानी कि बेटा इसकी किस किन बातों पर डिपेंड था यह, ये किन बातों पर, एस आई यूनिट किन बातों पर डिपेंड था बेटा। चलो ना बेटा, तो जो एस आई यूनिट है यानी कि जो हम लोग डेली यूज करते हैं बेटा, तो ये किन बातों पर डिपेंड है। नंबर वन, वेल डिफाइंड, यानी कि जैसे मान लो बेटा कि एस आई यूनिट में मास, तो एस आई यूनिट में मैं कहूँ कि एस आई यूनिट में बेटा मास का यूनिट क्या है, एस आई सिस्टम में, एस आई सिस्टम में मैं कहूँ कि मास का यूनिट क्या है, तो आप कहेंगे किलोग्राम।
और छोटे यूनिट में कहूँ तो आप कहेंगे ग्राम। तो अब जैसे एक किलोग्राम, व्हाट इज वन किलोग्राम, तो वन किलोग्राम इसे करने के बाद अभी बेटा कि वन किलोग्राम ये एस आई यूनिट का मान्यता यह पे, यह है, ये है बेटा जो ये शिफ्ट किया गया नाइनटीन सिक्सटी में कि जो भी, जो भी यूनिट हो वह बहुत ही स्पेसिफाइड हो, वेल डिफाइंड हो। जैसे वन किलोग्राम बोल दिया, अब जैसे ये नहीं है ना कि ऑस्ट्रेलिया में एक किलोग्राम कहीं और रहेगा, अमेरिका में कहीं और रहेगा बेटा, इंडिया में कुछ और होगा एक किलोग्राम, पाकिस्तान में कुछ और होगा एक किलोग्राम, ऐसा नहीं ना। तो पूरे विश्व में एक किलोग्राम एक ही चीज़ हो तो उसको क्या, उसको आ, क्या माना जाए, एक किलोग्राम को कितना वजन रहे तो एक किलोग्राम को माना जाएगा। ओके बेटा, तो चलिए, तो जब यह ऑर्गेनाइजेशन, जब एक कॉन्फ्रेंस हो रही थी बेटा, तो उसी समय पेरिस में एक, आ, एक प्लेटिनम और नाइन्टी परसेंट प्लेटिनम उसमें है और टेन परसेंट इरिडियम है, तो उसको सिलेंड्रिकल यानी कि उसका डायमीटर और उसकी लंबाई बेटा दोनों बराबर है ना, मतलब डायमीटर और लंबाई बराबर है यानी लंबाई चौड़ाई बराबर है, ऐसे कहिए, तो सिलेंड्रिकल शेप में है वह, वो रखा हुआ है। उसको, उसका जो वजन है बेटा, तो इंटरनेशनल सोसाइटी ने यह स-, उस समय ये शिफ्ट किया गया कि इसी को वन किलोग्राम पूरे विश्व के लोग मानेंगे, तो that is the one kilogram. और बेटा दैट इज द वन किलोग्राम. अच्छा, अब यही इसी को कहते हैं क्या, इसी को कहते हैं एस आई यूनिट, यानी कि हम लोग जो डेली यूज करते हैं metre, metre kilogram second, that is the S I unit. तो बेटा, तो अब ये किलोग्राम देखो बेटा, तो यानी कि ये कैसा होना चाहिए, that should be well defined, यानी कि किलोग्राम बोल रहे हैं, वेल डिफाइंड का मतलब कि किलोग्राम बोल रहे हैं तो किलोग्राम क्या है, तो वह किलोग्राम वेल डिफाइंड है, बिल्कुल फिक्स है कि हाँ ये इतना ही वजन होगा, तो that is the one kilogram just. अच्छा, दूसरा पॉइंट कैसा होना चाहिए बेटा, एवरीवेयर शुड बी सेम, यानी कि जैसे कि वह जो मास हो वह पूरे हर जगह वह उतना ही रहे, फिक्स रहे बेटा, ये होना चाहिए। It should not depend on the time and space, यानी कि ये, ये एक ऐसा चीज़ हो बेटा कि जो पता चले कि जैसे मान लीजिए कि हमने कोई किसी चीज़ का स्टैंडर्ड मानक, और जैसे स्टैंडर्ड हो गया ना, यानी कि एक मानक हो गया कि एक किलोग्राम क्या होगा, अब वह भी ऐसा रहे एक किलोग्राम जो रखा हुआ है प्लेटिनम और प्लस इरिडियम की वह जो धातु रखी हुई है बेटा, जो मेटल रखा हुआ है, मिक्स मेटल जो रखा हुआ है बेटा, कि वह ऐसा न रहे कि समय के साथ चेंज हो, समय के साथ बदले, या स्थान के साथ यदि उसको कहीं ले जा करके उठा करके कहीं और लेकर के जाए तो वहाँ पर उसका मान बदल जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। ओके बेटा, तो देखो तो कह रहा है कि क्या अगला पॉइंट क्या है कि एवरीवेयर दैट शुड सेम, यानी कि वह जो चीज़ है जिसको हम स्टैंडर्ड मान रहे हैं एसआई यूनिट, उसमें हमेशा उसकी वैल्यू हमेशा क्या बनी रहे, कांस्टेंट बनी रहे। ओके बेटा, यानी कि स्पेस यानी कि टाइम, समय बीतने पर या स्पेस यानी कि एक जगह से दूसरे स्थान को ले जाया जाए तो उसका मान हमेशा कांस्टेंट होना चाहिए, there should be no change.
नंबर नेक्स्ट क्या होना चाहिए, it should be convenient in the size, यानी कि ऐसा ना हो, ऐसा यूनिट में ऐसा ना हो कि वह उसकी साइज इतनी बड़ी हो कि असुविधा हो उसको रखने के लिए या बनाने के लिए। अब जैसे फॉर एग्जांपल मीटर स्केल है, कपड़ा नापने वाला, जैसे मान लीजिए बेटा मीटर स्केल है, तो मीटर स्केल है, मीटर स्केल, मीटर स्केल है, आ, मीटर स्केल मान लीजिए सपोज करिए इतना ही है। अब पता चलता कि इससे बड़ा मीटर स्केल और होता तो नापने के लिए बड़ा दिक्कत होती। क्लियर? ये भी हो सकता था कि उसी समय जब मान्यता दी जा रही थी, जब एस आई ना बेटा, जब एस आई सिस्टम की जब मान्यता दी जा रही थी कॉन्फ्रेंस में, तो उसी समय हो सकता कि मीटर स्केल को छोटा माने गया, माना गया होता, तो इसे तो इतना ही बड़ा माना गया होता, तो इतना ही को मीटर बोलते हैं। तो जो मान्यता एक बार लिया गया चुका है, हो चुकी है बेटा, उसी को मानते हैं मीटर स्केल। ओके बेटा, तो वही साइज उस शुड बी कन्वीनियंट। हाँ बेटा चलिए, चलो बेटा आओ आगे। हाँ बेटा, तो क्या कह रहा है कि it should be, uh, convenient, convenient in size. Okay बेटा, अगला पॉइंट कह रहा है कि it should independent on the physical factors, यानी कि क्या होना चाहिए बेटा, यह फिजिकल फैक्टर पे डिपेंड नहीं करना, करना चाहिए। मतलब यह कि, आ, जैसे फॉर एग्जांपल प्रेशर है, टेम्परेचर है, ह्यूमिडिटी बेटा, यही फिजिकल फैक्टर है, वह इन पर डिपेंड नहीं होना चाहिए। और बेटा और क्या कह रहा है कि इट शुड इजीली अवेलेबल, यानी कि पूरे विश्व में हर जगह इजीली अवेलेबल होना चाहिए। ओके बेटा, तो इसे तो जब ये सारी चीज़ें होंगी तो हम ऐसे यूनिट को क्या बोलेंगे हम लोग, एस आई यूनिट। एक बार फिर से देख लीजिए ठीक से, हो बेटा। चलिए हाँ, एक बार नोट करिए, अच्छी तरह से नोट करिए, मेन मेन बातें नोट कर लीजिए यहाँ पर। हो गया बेटा, चलिए और अगले पेज पे चलते हैं। हाँ बेटा, अब है हम लोग का कि definition of the fundamental units. Okay, अब जो फंडामेंटल यूनिट्स बेटा उनको कैसे हम लोग डिफाइन करेंगे, चलिए फटाफट नोट करिए बेटा। नंबर वन पे है किलोग्राम ना बेटा। तो अभी हम जो डिस्कस कर रहे थे बेटा कि किलोग्राम क्या है, एस आई यूनिट क्या है बेटा, तो बस वही वाला चीज़ है। देखिए अब किलोग्राम को कैसे डिस्कस करेंगे, तो किलोग्राम को कैसे डिस्कस करेंगे बेटा, तो किलोग्राम को yes mass of a cylinder, देखो बेटा वही चीज़ mass of a cylinder, diameter और हाइट उसकी बराबर है ना, और कितना पेरिस में रखा गया बेटा, पेरिस में एक जगह वहीं पर रखा हुआ है ना, तो और वो देखो बेटा, और यहाँ पर और ये किससे बना हुआ है, 90% प्लेटिनम बना हुआ है और 10% इरिडियम से बना हुआ है। तो वह जो मेटल का पीस रखा हुआ है वही मेटल के पीस को मानते हैं 1 के जी। अब चलो बेटा मीटर क्या है, देखो तो कहते हैं कि लेंथ ऑफ, uh, पाथ ना बेटा, length of the path travelled by the light in so much second, इतने सेकेंड में बेटा वन अपान सो मच ना, तो वन अपान सो मच, तो इतने सेकेंड में देखो बेटा, इतने सेकेंड में लाइट जो डिस्टेंस से कवर करती है ना बेटा, उसी को कहते हैं 1 metre, that is known as 1 metre, इसको 1 मीटर कहते हैं बेटा। हाँ नोट कर लें पॉइंट, वही है three into ten power three बेटा, स्टैंडर्ड वैल्यू तो यही आती है ना, उसी को हम लोग मानते हैं कि सी इक्वल टू कितना, three into ten to power eight metre per second कहते हैं ना बेटा, हम लोग मीटर पर सेकेंड कहते हैं ना, इसलिए यहाँ से डिफाइन करने का तरीका यह है बेटा कि 1 मीटर क्या होता है, तो लाइट ना बेटा, इसको अप्रॉक्सीमेट में अभी आप लिख सकते हैं कि जो लाइट है बेटा one upon three into ten to the power eight metre per second वाले पार्ट में जितना ना बेटा, जितना डिस्टेंस कवर करती है उसी को हम लोग कहते हैं 1 मीटर। अब अगला पॉइंट, 1 सेकेंड क्या होता है बेटा, 1 सेकेंड क्या होता है, देखिए बेटा यहाँ पर 1 सेकेंड 91 92 6 3 1 7 7 0 ना बेटा, इतना पीरियड ऑफ द ऑफ द ना बेटा radiations between two hyperfine level of the ground state of the caesium atom ना बेटा, यानी कि एक सेकेंड किसको कहा जाएगा, एक सेकेंड बेटा किसको कहा जाएगा, तो सीजियम एटम में बेटा दो हाइपरफाइन स्टेट यानी दो लेवल के बीच में जो रेडिएशन का बेटा जो टाइम ड्यूरेशन होगा ना बेटा, देख रहे हो तो इतना पीरियड, इतना period of the, of the radiation, यानी यह कह सकते हैं बेटा कि इतना, इतनी बार, इतनी बार, इतना बार रेडिएशन प्रोड्यूस होगा, एक इतनी उसकी फ्रीक्वेंसी का बेटा कि ये इतनी फ्रीक्वेंसी होगी। ओके, तो फ्रीक्वेंसी के फॉर्म में भी डिफाइन कर सकते हो बेटा, और सेकंड तो सेकंड के फॉर्म में, लेकिन सेकंड के फॉर्म में ऐसे ही डिफाइन करें द बेस्ट है बेटा, कितना 91 डिजिट याद कर ले, 91 92 6 3 1 7 7 0 पीरियड्स बेटा, पीरियड इतना time, periods of the radiations between two hyperfine level of the ground state of the caesium 133 atom.
बेटा। दूसरे शब्दों में कह सकते हो बेटा इसको, और इजी वे में भी कर सकते हो बेटा इसको, ओके। लेकिन ठीक है, ऐसे ही द बेस्ट है, रहने दो, ऐसे ही कंफ्यूजन होगा, होगा बेटा। डिजिट ये याद रहे बस ना। और सीजियम एटम को लेकर के बेटा सीजियम एटम इसका रेफरेंस है, हो गया। चलो हो बेटा, चलिए अब देखो बेटा वन केल्विन कैसे डिफाइन करोगे बेटा, वन केल्विन तो one upon two hundred seventy three point one six ना, the fraction of the triple point of the water, यानी कि वाटर का बेटा देख रहे हो, वाटर का, वाटर के ट्रिपल पॉइंट का, यही वाटर का ट्रिपल पॉइंट बेटा, तो वाटर के ट्रिपल पॉइंट का one upon one upon two seventy three point one six यानी इतना पार्ट ट्रिपल पॉइंट को कहते हैं, जो टेम्परेचर होता है बेटा उसी को कहते हैं वन केल्विन कहते हैं बेटा उसको, ओके। चलो बेटा नंबर अगला point, amount of the radiation of the monochromatic radiation of the frequency ना बेटा, यानी कहते हैं कि लुमिनस इंटेंसिटी क्या होती है बेटा, यानी कि यहाँ पे है ना तो बेटा लुमिनस इंटेंसिटी, लुमिनस इंटेंसिटी। चलो बेटा, तो लुमिनस इंटेंसिटी डिफाइन करने के लिए amount of the radiation of the monochromatic radiation frequency, इतनी फ्रीक्वेंसी का ना बेटा, which can which can produce intensity कितना, one upon sixty three watt per steradian, watt per steradian ना बेटा, तो इतना, तो जो यानी कि वह लाइट का अमाउंट जिसकी फ्रीक्वेंसी इतनी हो और इतना वाट पर स्टेरेडियन की इंटेंसिटी प्रोड्यूस करता है बेटा, तो वही जो लाइट का अमाउंट होगा उसी को क्या कहते हैं, वन, वन ना बेटा, तो उसी को कहते हैं वन ल्यूमेन, वन ल्यूमेन कहते हैं उसको। और इसकी यूनिट क्या बनती है बेटा, वही कैंडिला। चलो बेटा अब मोल क्या होता है बेटा, देखो ना, वन मोल आप किसको कहेंगे, यानी कि amount of the substance which has, यानी कि वह अमाउंट सब्सटेंस का वह अमाउंट बेटा जिसमें इतना, यानी कि अवोगाद्रो के नंबर के बराबर मॉलिक्यूल्स या आइटम हो बेटा, उसी को हम क्या कहते हैं, तो that amount of the substance is known as one mole. दूसरे तरह से कैसे रिप्रेजेंट करेंगे इसे बेटा, आप कह सकते हैं दूसरे शब्दों में कि the amount of the substance which has ना बेटा as many, as many elementary entities as there are atoms in the, ध्यान देना बेटा, इतना किलोग्राम ऑफ कार्बन ट्वेल्व, यानी कि कार्बन 12 का यदि इतना किलोग्राम लिया जाए बेटा, बेटा इतना किलोग्राम लिया जाए कार्बन 12 का, यानी कि 12 यदि ग्राम में बोला जाए तो 12 ग्राम हो गया। तो 12 ग्राम कार्बन यदि लिया, कार्बन बेटा कार्बन 12 का 12 ग्राम यदि लिया जाए, उसमें जितने भी ना बेटा एलिमेंट्री एंटिटीज होंगी, यानी कि उसे मालिक्यूल्स के यदि मान लो मालिक्यूल सब्सटेंस या मालिक्यूल में बोलेंगे तो मालिक्यूल्स उतने हों ना बेटा, तो उतने मालिक्यूल्स होंगे। तो जिसमें इतने पाए जाएँगे उसी को क्या कहेंगे बेटा, उसी को कहेंगे हम लोग, क्या बोलेंगे उसी को, उसी को बोलेंगे ना बेटा, उसी को क्या बोलेंगे बेटा, 1 मोल। अब अगला पॉइंट हो गया, चलो बेटा देखो अब अगला पॉइंट अब है बेटा कि एम्पियर। एम्पियर क्या होता है, देखो बेटा एम्पियर क्या होता है, तो amount of the current which can ना बेटा flow, uh, amount of current which, which when flow in two parallel long wire and produces two into ten power seven newton per metre. जाने बेटा कि दो वायर यदि स्ट्रेट हो, यानी कि दोनों में वह करंट आई इसमें भी फ्लो कर रही हो, आई इसमें भी फ्लो कर रही हो, तो वह करंट की वैल्यू, उस करंट का वह मान जो दोनों में फ्लो कर रहा बेटा दो पैरेलल लॉन्ग वायर में, और पर यूनिट यानी बेटा एकांक यूनिट पर यूनिट पर इतना फोर्स कितना लग रहा हो, इनके बीच में पर यूनिट जो फोर्स लगा बेटा two into ten power two into ten power minus seven newton per metre का फोर्स प्रोड्यूस करे वायर पर दोनों के बीच, तो इस अमाउंट को क्या कहेंगे हम लोग, एम्पियर कहेंगे। तब हम कहेंगे कि इसमें जो करंट बढ़ रही है कितना है बेटा, वो 1 एम्पियर। ओके बेटा, तो ये था डिफिनीशन। तो यानी कि जो एस आई यूनिट है बेटा तो वेल डिफाइंड है, यानी कि एक, अ, सेकंड का वह एक सेकंड पीरियड कितना होगा, किसको कहेंगे हम एक सेकंड, वेल डिफाइंड। 1 मीटर, तो what will be the 1 metre, well defined. What is the 1 mole, well defined. बेटा what is the 1 candela, well defined. Okay, next page, next page. अब है बात हम लोग करते हैं बेटा डायमेंशन। तो बेटा कि ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल फिक्स होता है, बिल्कुल ही यहाँ से आना ही है बेटा, बिल्कुल ही फिक्स है। पर, आ, क्या, क्या अब विशेष करके क्या क्या, तो इसमें नंबर 1 पर है बेटा यूनिट एंड डायमेंशन ये हो गया, और दूसरा मेजरमेंट, मेजरमेंट बेटा एरर, तो कई प्रकार की एरर है, क्या है कैसे है, सब मैं वही बहुत ही ज़बरदस्त डिटेल में भी आपको देने जा रहा हूँ बेटा। चलिए देखिए आप अब डायमेंशन। अब बात है बेटा कि yes, what do you mean by the dimension. तो बेटा डायमेंशन होता ही क्या है, तो these are the power raised on the fundamental unit to represent the derived unit. ध्यान दीजिएगा बेटा, डायमेंशन हम कहें कि ये डायमेंशन एक्चुअली है क्या, तो डायमेंशन का मतलब ये हुआ बेटा ना कि these, these are the power raised, यानी कि जो फंडामेंटल यूनिट होती हैं, फंडामेंटल यूनिट के ऊपर जो पावर लगाया जाता है, पावर रेज्ड, फॉर एग्जांपल बेटा, फॉर एग्जांपल जैसे अभी चलिए यहाँ पर सामने जब ले लिया जाएगा तो बेटा, तो these are the power raised on the fundamental units to represent the derived units ना बेटा। तो जो किसी भी डिराइव्ड यूनिट को रिप्रेजेंट करने के लिए जो फंडामेंटल सेवन है ना, सेवन हम लोगों की फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज है ना, तो जो सेवन फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी है बेटा, उनके ऊपर जो भी आप पावर रेज करते हैं, यानी कि पावर जब लगाते हैं तो that power raised, the power that raised power is known as the dimension. यानी कि डायमेंशन जो होता है बेटा वो पावर होता है, जो घात लगी होती है ना, किस पे, किस पर, मीटर पर, किलोग्राम पर, सेकेंड पर, एम्पियर पर, कैंडिला पर ना बेटा, और मोल पर, तो उसी, उसी को क्या कहते हैं हम लोग, that is known as, uh, dimension. तो फॉर एग्जाम्पल बेटा यहाँ पर देखिए डेंसिटी, तो बेटा डेंसिटी देखिए, अब डेंसिटी को हमको रिप्रेजेंट करना होता है, जानते हो बेटा डेंसिटी क्या है, तो डेंसिटी, अ, जानते हो बेटा क्या, मास अपॉन वॉल्यूम, डेंसिटी जानते हो बेटा, मास अपॉन वॉल्यूम। अब मास अपॉन वॉल्यूम यानी कि क्या बोलेंगे हिंदी में, द्रव्यमान बटा आयतन, तो मास अपॉन वॉल्यूम। अब मास को किसमें रिप्रेजेंट कर दो बेटा, किलोग्राम में, वॉल्यूम को किसमें रिप्रेजेंट कर दो बेटा, मीटर क्यूब में, तो किलोग्राम मीटर क्यूब हो गया ना। अब किलोग्राम फंडामेंटल है, तो देखो बेटा अब फंडामेंटल में लिखना होता है, पहले क्या किसमें लिखेंगे, फंडामेंटल। अब फंडामेंटल सबसे पूरा फंडामेंटल में पहले उसको लिख देंगे। फंडामेंटल पर लिखने के बाद अब देखेंगे कि हर फंडामेंटल के ऊपर पावर क्या लगा हुआ है, एक दो तीन जीरो जो भी कुछ हो, तो जो एक दो तीन जीरो लगा हुआ बेटा, जो भी पावर लगी हुई है, चार लगा है, पाँच लगा, जो भी कुछ, what ever be the values, तो जो पावर लगा that power is known as the dimension. तो अब देखो बेटा यहाँ पर अब यम पर कितना पावर, व्हाट इज बेटा, अब किलोग्राम को, किलोग्राम को डायमेंशन रिप्रेजेंट करने के लिए क्या लिखेंगे, किलोग्राम मास, मास का पहला लेटर एम है बेटा, तो एम लिखेंगे। और लेंथ है M, metre, metre means length, length लंबाई का है तो बेटा एल लिखेंगे। टाइम के लिए कैपिटल टी यूज करेंगे, एम्पियर के लिए बेटा ए कैपिटल यूज करेंगे, ओके। और, अ, कैंडिला के लिए बेटा सी डी ही यूज करेंगे, ठीक। और, अ, मोल के लिए बेटा मोल वर्ड ही यूज करेंगे। देखो बेटा अब यहाँ पे मास तो एम एल क्यूब है ना बेटा, एल क्यूब, मीटर के लिए एल क्यूब। अब ये ऊपर गया तो एम पर पावर कुछ नहीं मीन्स वन, कुछ नहीं मीन्स वन, एल ऊपर गया बेटा, एल पर माइनस थ्री ले सकते हैं, टी नहीं है तो टी नहीं है बेटा, तो तीनों दिखाना जरूरी होता है कि एम एल और टी ये तीन मेन है, तो इन्हीं तीन के फॉर्म में लिखा जाता है बेटा। बाकी इनको तीनों को दिखाना होता है, जब भी किसी भी का भी डायमेंशन लिखेंगे तो चाहे वह रहे या न रहे, जैसे टी नहीं है इसमें, टी नहीं है ना बेटा, देखिए डेंसिटी में टी नहीं है लेकिन टी को दिखाना जरूरी रहेगा यहाँ पर ना, तो एम एल टी ये तीनों रहना जरूरी है। बाकी उसके साथ और जो बाकी जो लगे हुए चार अभी और है ना, तो चार सात है ना कुल, तो सात में से बेटा ये तीन लिखना जरूरी रहता है, बाकी आ, और रहे तो लिखिए, न रहे तो न लिखिए, लेकिन तीन को दिखाते जरूरी है, मिनिमम तीन जरूरी है दिखाना वहाँ पे।
तो एम पर कुछ नहीं मीन्स वन, एल पर कितना बेटा थ्री। तो अब आप कैसे पढ़िएगा कि dimension of mass is how much one, dimension of mass is how, uh, length is how much three minus three, what is the dimension of time, तो कहिएगा पूरा क्या कहिएगा, कहिएगा जीरो। तो टाइम का डायमेंशन जीरो, लेंथ का डायमेंशन माइनस थ्री, मास का डायमेंशन वन। अब पूरा, पूरा क्या बन गया, डायमेंशनल फार्मूला बन गया बेटा। इसको कहते हैं डायमेंशनल इक्वेशन या डायमेंशनल फार्मूला। और जो ऊपर लगा हुआ पावर उसे कहते हैं डायमेंशन। चलिए बेटा अब है जैसे, अब देखो बेटा अब यहाँ पे है स्पीड। अब स्पीड का डायमेंशनल फार्मूला क्या होगा और डायमेंशन क्या होगा। देखो बेटा स्पीड जानते हो क्या होता है, distance upon time, distance distance metre, time second, yes, यानी मीटर का, मीटर का बेटा एल, सेकेंड का यस अभी लिखा बेटा, और यानी कि आप डायमेंशन के रूप में लिखेंगे तो टी बन गया। अब यम इसमें है नहीं, नहीं यम है इसमें बेटा, हाँ चलो बेटा। अब मास किलोग्राम तो है नहीं इसमें, तो देखो बेटा किलोग्राम नहीं है, किलोग्राम का मास, मास क्या बेटा जीरो, एल है ना मीटर, मीटर एल है ना, एल पर वन, ओके बेटा। और देखो बेटा ये सेकंड है, सेकंड, सेकंड मतलब टाइम, टाइम ऊपर गया माइनस वन, तो म-, तो देखो बेटा किलोग्राम में यम का डायमेंशन जीरो, एल का वन, टी का माइनस वन, देखो बेटा ये ऊपर जाएगा तो माइनस वन बन जाएगा टी पर, ओके। तो बेसिक चीज़ जहाँ से बेटा ये बिल्कुल ही बेसिक जहाँ से शुरुआत होती है, यही आप क्लास इलेवेंथ में, क्लास इलेवेंथ का बेटा पहला चैप्टर यही है, यूनिट मेजरमेंट, यहीं से आपकी पूरी फिजिक्स शुरू होती है और जो आपको पढ़ना होता है आईआईटी एडवांस तक। और नीट क्या है बेटा तो केवल नीट तक ना, यानी यह आपको पढ़ना होता है नहीं कि उस चैप्टर का एडवांस बोलने का मतलब ये होता है बेटा ना कि कोई फिक्स नहीं होता है कि ये क्वेश्चन आई I T में आएगा, मेंस में आएगा या एडवांस में आएगा, नीट का, ऐसा कुछ तो नहीं है बेटा, ऐसा कुछ भी नहीं है। होता क्या है कि जहाँ पर ज़्यादा मैथमेटिकल क्वेश्चंस होते हैं, ज़्यादा मैथ यूज होती है, ज़्यादा कैलकुलस यूज होता है, डिफिनिश, इंटीग्रेशन वगैरह यूज होते हैं बेटा, डिफ्रेंशिएशन इंटीग्रेशन यूज होते हैं, वह क्वेश्चन जनरली आई I T के एग्जाम में आते हैं। और जिसमें कम, अ, इन, ये जो है डिफ्रेंशिएशन और इंटीग्रेशन होता है बेटा, वह नीट में आता है। बस इतना ही बेसिक डिफरेंस है, इसी से अंदाज़ा लगा लेना चाहिए। बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मैथमेटिकल अप्रोच वाला क्वेश्चन आई टी में, आई I T में आता है, और कम मैथमेटिकल अप्रोच वाला क्वेश्चन है कि बहुत ज़्यादा डिफ्रेंशिएशन और इंटीग्रेशन ना हो, बहुत ज़्यादा डीप यानी टफ इंटीग्रेशन नहीं होता बेटा, यही पहचान होती है उसकी। हो गया। अब जल्दी देखिए अगला, अब है कि एक्सेलरेशन ना बेटा, अब जस्ट ऐसे ही आप कोई भी दिया जाए तो हमने यहाँ पर जितने भी इंपॉर्टेंट, ये जानते हो बेटा कि ये क्वेश्चन तो बिल्कुल यही होता है कि डायमेंशनली करेक्ट है कि नहीं करेक्ट है, ये तो ये या तो किसी का डायमेंशनल फार्मूला निकालना, या नहीं तो डायमेंशन दिया है इसमें से चार दिया हुआ है कि इसका कौन सा सही है ये बताना। जो तीन चार तरह के क्वेश्चन सब बनते हैं डायमेंशन पर, हमने सभी का एग्जाम्पल लिया, बहुत ही ज़बरदस्त आपको मैं समझाया हूँ। आगे फिलहाल देखिए अभी छोटी छोटी चीज़ें पहले देखा जाए तो एक्सेलरेशन। अब एक्सेलरेशन हम लोग जानते हैं बेटा कि एक्सेलरेशन होता क्या है, ये हम लोग जानते हैं। एक्सेलरेशन क्या बेटा, वेलोसिटी अपॉन टाइम। अब वेलोसिटी का भी अभी देखो बेटा कि मीटर पर सेकेंड है और टाइम का सेकेंड है ना। अब जब देखिए अब मीटर पर सेकेंड, अब बेटा अब मीटर पर सेकेंड को देखा जाए तो मीटर पर सेकेंड हो गया बेटा, यहाँ पर मीटर पर सेकेंड हो गया और टाइम ये हो गया। ओके बेटा, अब देखो बेटा किलोग्राम है नहीं, जीरो एल टी पर माइनस टू। अब यह हो गया डायमेंशनल फार्मूला बेटा हो गया, और डायमेंशन मास का कितना बेटा जीरो, लेंथ का वन, टाइम का माइनस टू हो बेटा। चलिए अब फटाफट देखिए तो ये सारी चीज़ें आपका तैयार होगा, कोई दिक्कत नहीं बेटा, फटाफट देखते चले जाइएगा। अब सबका क्या करिएगा ना, लास्ट जहाँ पर कोई ऐसा फार्मूला देखे आपको कि जो आप नहीं जानते हैं तो उसको नोट कर लीजिएगा, डायमेंशन सबका नोट करते चले जाइए, ये वाले ये नहीं कि लास्ट वाला पॉइंट नोट करते जाइए सबका। चलो बेटा, फोर्स का क्या है, M L T power minus two, यानी कि मास इंटू कैसे निकालेंगे बेटा, मास इंटू एक्सेलरेशन। देखो बेटा कौन सा फार्मूला लगेगा, F equal to M A, mass acceleration का भी अभी देखे हैं पीछे आप, L T power minus two था। इम्पल्स बेटा, impulse force into time interval क्या आया था बेटा, हाँ इम्पल्स का नोट करिए, M L T power minus one हो गया। वर्क फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट कितना आएगा बेटा इसका, एम एल, तो बेटा एम का डायमेंशन क्या है one, L power two, two means L का डायमेंशन टू, टी का डायमेंशन माइनस माइनस टू, यानी कि डायमेंशनल इक्वेशन क्या बनेगा इसका, M L power two T power minus two. और डायमेंशन के रूप में बोलेंगे तो कैसे बोलेंगे, dimension of one, dimension of mass is one, dimension of length is two और dimension of time is minus two. Energy, kinetic energy half M V square, half M V square बेटा हाफ, तो जानो बेटा कि जो डिजिट होती हैं, जो कांस्टेंट होता है उनका डायमेंशन नहीं होता, वो डायमेंशन लेस होते हैं ना बेटा। ये डायमेंशन हाफ जो डिजिट होते हैं कांस्टेंट होते हैं, जनरली कांस्टेंट, सभी कांस्टेंट नहीं, बहुत सारे ऐसे कांस्टेंट होते हैं बेटा जिनका डायमेंशन होता है, बहुत सारे ऐसे होते हैं जिनका डायमेंशन नहीं होता है। तो अभी आगे आएगा सब कुछ बताऊंगा। काइनेटिक एनर्जी तो बेटा half M V square, kinetic energy के लिए क्या करो, हाफ बेटा डिजिट है छोड़ दो, डायमेंशन लेस क्वांटिटी हटा दीजिए। एम we square तो बेटा मास एम मास और वेलोसिटी का स्क्वायर बेटा, तो L T power minus two इसका स्क्वायर कर देंगे, क्या होगा, मास वैसे ही रहा, मास और इसका स्क्वायर हुआ एल स्क्वायर हो गया, टी पावर माइनस टू हो गया, M L square T power minus two. This is the kinetic energy. तो यही काइनेटिक एनर्जी भी होगा, यही पोटेंशियल एनर्जी भी होगा और यही वर्क भी होगा, होगा बेटा, यानी कि यही एनर्जी कहा जाए तो यही रहेगा। अच्छा, आ, इसमें टी से डिवीजन कर दें बेटा, टाइम से डिवीजन कर दें एनर्जी में, तो जानते हैं पावर बन जाएगा। हो गया स्ट्रेस बेटा, स्ट्रेस, स्ट्रेस क्या होता है, force upon area, force M L T power minus two, area, area का क्या होगा, ए, ए मीटर स्क्वायर, मीटर का मतलब L square, L power two है बेटा, यानी कि डायमेंशन एल का टू है, ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, ऊपर प्लस वन है, यहाँ से नीचे से माइनस हो जाएगा बेटा, तो M L power minus one T power minus two, means की dimension of mass is one, dimension of length is minus one and dimension of time is minus two. This is dimensional formula. और बड़े ब्रैकेट से बेटा पैक कर देते हैं तो ये डायमेंशनल इक्वेशन बन जाता है, डायमेंशनल फार्मूला बन जाता है बेटा। मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी ई क्या बेटा, स्ट्रेस अपान स्ट्रेन। अब बेटा ई इक्वल टू क्या हुआ, अब ध्यान दीजिएगा, अब चाहे मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या है, कैपिटल ई से रिप्रेजेंट किए हुए हैं, या चाहे यंग मॉडुलस तो वही होगा, क्या है कि मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी तब भी वही होगा, क्या है कि बल्क मॉडुलस तब भी वही होगा, है ना, तब भी वही होगा। और क्या होगा यह देख बेटा, होगा क्या देख बेटा, अब क्या होता है स्ट्रेस ना बेटा, स्ट्रेस अपान स्ट्रेन, देख बेटा स्ट्रेस अपान स्ट्रेन। अब stress, stress upon strain, strain dimensionless quantity होती है बेटा, और स्ट्रेस, स्ट्रेस मीन्स क्या होता है बेटा, force upon area, force upon area होता है बेटा। अब फोर्स पढ़े अभी अभी, M L T power minus two, M L T power minus two upon area L square. तो जब एल स्क्वायर बेटा, एल यानी कि एल का डायमेंशन टू है, जब ऊपर जाएगा तो ऊपर का जा करके एल माइनस वन है, तो यहाँ से नीचे से ऊपर एल प्लस वन है और नीचे माइनस टू ऊपर जा रहा है, तो बन जाएगा माइनस वन, तो दैट इज द आंसर है बेटा। चले अब रेडियस ऑफ गायरेशन, तो radius of gyration means the radius, that is the radius, radius, radius means L ना, रेडियस है ना बेटा, रेडियस है तो लेंथ क्या होगा। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल जानते बेटा कि ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या होता है, work upon mass, work upon mass. अब वर्क बराबर अभी भी देखो बेटा क्या आया था, M L square T power minus two आया था, अपान मास से डिवीजन कर दिया बेटा, तो एम एम कैंसिल हो गया है, एम एम कैंसिल हो गया, L square T power minus two बचेगा। नेक्स्ट ना बेटा क्या है, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जी, तो जानते बेटा आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, कौन सा न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन लगा देंगे, वहाँ से निकाल देंगे इसको, आएगा क्या बेटा, देखिए कैसे निकालेंगे, तो अब निकालना होगा तो F equal to G M one M two upon R square, cross multiply कर दीजिए, जी बाबा ही रहने दीजिए और नीचे एम स्क्वायर से डिवीजन कर दीजिए। ओके बेटा, देखिए यहाँ पर है कितना आया, M power minus one L power L cube T power minus two, यानी कि dimension of mass is minus one, बेटा dimension of mass is minus one, dimension of length is three, dimension of time is minus two. Most important बेटा सरफेस एनर्जी, बच्चे यहाँ पर बहुत गलती, गलती करते हैं और आता नहीं जल्दी ना। एनर्जी तो बेटा सरफेस एनर्जी है, तो जनरली जब सरफेस एनर्जी पूछा किसी साल में तो सरफेस एनर्जी पे बच्चे क्या एनर्जी मार देते हैं, M L square T power minus two मार देते हैं ना बेटा, तुरंत ही गलत हो जाता है। सरफेस एनर्जी का होता है एनर्जी अपान एरिया होता है बेटा, यानी कि सरफेस एनर्जी उसको कहते हैं कि एनर्जी सरफेस की कुल एनर्जी, यानी कि total energy of the surface upon area होती है, फार्मूला उसका बेटा। देखिए तो यहाँ पर एनर्जी अपान एरिया, तो यानी कि M L square T power minus two upon L square, how much that will be, तो that will be M L power zero T power minus two, means the dimension of mass is one, dimension of length is zero, dimension of, uh, time is minus two. Okay, and coefficient of viscosity, this is the most important, and use the Stokes law, F equal to 6 E, okay, use the formula F equal to 6 pi eta RV. You know that if you can determine the value here, uh, from here, eta equal to how much, eta will be how much, F upon 6 pi RV. Okay, beta? And then now from here you can calculate eta, the dimension of eta, force, force you know well that what is the force, M L T power minus 2, and this is the yes dimensionless quantity 6 pi हटा दीजिए उसको, और R क्या बेटा length, length that is length that is, uh, L, और यह है क्या velocity L T power minus 1, and solve this you will get so much M L power minus 1 T power minus 1. This is the coefficient of viscosity. Okay बेटा, चलिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे सारे जो भी इंपॉर्टेंट है मोस्ट वही, अ, लिया गया है बेटा यहाँ पे डायमेंशन। चलो बेटा और भी कुछ डायमेंशन ले लिए, देख लिया जाए। अब एंगुलर डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ये जानते हैं बेटा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, थीटा, और थीटा क्या होता है बेटा, arc upon radius. Arc, arc यानी कर्व की लंबाई, that is the length of the arc, length of the, length of the curve and, uh, upon radius, तो दोनों एल एल है, एल एल दोनों बेटा cancel, L by L cancel, no dimension, तो angular displacement has no dimension. Angular velocity will be how what, तो बेटा ओमेगा विल बी, तो जानते हो बेटा कि ओमेगा बराबर होता है delta theta upon delta T, और delta theta is no dimension, और डेल्टा टी टाइम है, टाइम का डायमेंशन यानी कि क्या हो जाएगा डायमेंशन इसका, तो एंगुलर वेलोसिटी बेटा एम, एम का डायमेंशन जीरो, एल का डायमेंशन जीरो, टी का डायमेंशन माइनस वन, ऊपर जाएगा बेटा टी माइनस वन बन जाएगा।
Okay, next angular momentum बेटा, एंगुलर मोमेंटम क्या बन जाएगा एंगुलर मोमेंटम का? जानते बेटा कि एंगुलर मोमेंटम एल बराबर क्या होता है बेटा, आर क्रॉस होकर पी होता है, या इसी को आप लिखते हैं क्या, एम वी आर या आर एम वी स्केलर फॉर्म में बेटा। देखो अब ये क्या है, लंबाई लेंथ है एल, ये क्या है मास एम, ये क्या है velocity L T power minus one. Angular momentum बेटा बार बार पूछता है ये, तो एंगुलर मोमेंटम एल बराबर क्या हो गया, एम एम एल और एल यहाँ पर दो है ना, एल स्क्वायर टी पर क्या बेटा माइनस वन, यानी dimension of mass is one, dimension of length is two, dimension of time is one minus one. तो angular momentum you can represent as M, yes, dimension of mass one, dimension of length two and dimension of time is minus one. Okay बेटा, चलिए अब इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोस्टैटिक में देखा जाए, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट को देख लें पहले, पी बराबर क्या होता है बेटा, तो जानते हो कि इलेक्ट्रिक डाइपोल की मोमेंट क्या होता है बेटा, तो, आ, one charge into distance between both charges. तो बेटा ये वेक्टर क्वांटिटी होता है पी, नेगेटिव से पॉजिटिव इसका डायरेक्शन होता है, जानते हो बेटा। तो देखो बेटा, तो, तो इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट पी बराबर क्या हुआ, charge into distance between the charges. Charge बराबर क्या होता है बेटा, जानते हो चार्ज बराबर क्यू बराबर I T होता है। आई क्या है, फंडामेंटल क्वांटिटी, टी भी क्या है, फंडामेंटल क्वांटिटी। तो क्या बना, क्यू का क्या बना, I T, और ये क्या है, एल है, एल का एल ही रहा बेटा, हो गया। अब यह देखिएगा, अब आई के लिए क्या लिखेंगे, एम्पियर, टी के लिए टी है, और एल है लेंथ, लेंथ के लिए एल। क्या बना डायमेंशन पूरा, एम, एम पर जीरो है, मीन्स एम का डायमेंशन जीरो है, एल का डायमेंशन वन है बेटा, टी का डायमेंशन वन है, कुछ नहीं मीन्स वन है, और ए का डायमेंशन वन है। तो क्या बना डाइपोल मोमेंट का dimension, M naught L power one T power one A power one. Electric field intensity E, जानते बेटा एफ बराबर होता है क्यू ई, जानते बेटा ना कौन सा फार्मूला, एफ बराबर होता है क्यू ई। तो ई बराबर क्या लिख सकते हैं बेटा, एफ अपान क्यू, आर क्यू बराबर क्या होता है, I T. देखिए तो फोर्स अपान चार्ज, तो फोर्स का भी जानते हैं बेटा M L T power minus two होता है, और charge, charge means I T, I का एम्पियर, टी का टी, बस ऊपर ले जाइए, सॉल्व कर दीजिए, क्या मिला बेटा, तो मिल गया आपको M L T power minus three A power minus one. Resistance, resistance क्या होता है बेटा, अब देखो रेजिस्टेंस बहुत सिंपल सा ना, रेजिस्टेंस आर क्या होता है बेटा, वी अपन आई, ओम्स लॉ लगा दीजिए, और वी का क्या होगा, वोल्ट। वोल्ट का कैसे निकालेंगे, पहले वोल्ट का निकाल दीजिए, पोटेंशियल का जानते हैं बेटा कि पोटेंशियल बराबर क्या होता है, तो कहीं पर पोटेंशियल बराबर होता है यूनिट चार्ज को फ्लो कराने में किया गया वर्क। तो यूनिट चार्ज को फ्लो, फ्लो कराने में किया गया वर्क यानी कि वी बराबर डब्ल्यू बाई क्यू, और डब्ल्यू का आपको पता है M L square T power minus two upon और Q, Q means I T.
क्या बना पोटेंशियल का, क्या बना M L power two T power three minus two और ऊपर गया माइनस थ्री और ए, ये जाके ऊपर माइनस हो जाएगा बेटा, ऊपर जाके माइनस हो जाएगा, हो गया बेटा। अब जा देखिएगा, अब यहाँ पर तो वी के बाद निकाल लिया M L T power minus three A power minus one, okay बेटा। और यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर देखिए M L M L square T power minus three ना बेटा, ए पावर माइनस वन, यानी हो बेटा। हम्म, हाँ बेटा देखो ये वर्क है ना, तो किसे हम लोग देख रहे हैं, फोर्स अपान चार्ज देख रहे हैं बेटा। हम लोग देख रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड का, नहीं हम लोग किसका देख रहे हैं बेटा, हम लोग रेजिस्टेंस का देख रहे थे ना। हाँ हम लोग रेजिस्टेंस देख रहे हैं बेटा, यहाँ पे है वी अपन आई, तो रेजिस्टेंस का क्या बेटा, रेजिस्टेंस का हो गया M L square T power minus three A power minus one upon A, A ऊपर जाएगा बेटा तो ये भी क्या हो जाएगा माइनस, माइनस वन एक और बढ़ गया, यानी कि माइनस टू हो गया ए पर, ए हो गया रेजिस्टेंस, हो बेटा। चलिए नेक्स्ट अगला पेज, चलो बेटा अभी भी और भी देखिए और इम्पोर्टेंट डायमेंशन कुछ, तो देखो बेटा कैपेसिटेंस सी को कैसे निकालेंगे, कैपेसिटेंस ऑफ कैपेसिटेंस ना बेटा, डायमेंशन ऑफ कैपेसिटेंस जानते बेटा सी बार बार क्यू बाई वी होता है, आ क्यू यानी कि A T, I T, I T means A और टी, और V M L square T power minus three A power minus one, जो अभी अभी हम लोग, अ, पोटेंशियल डिफरेंस का निकाले हैं, ठीक है बेटा। और सी का कितना आया, तो सी का आ रहा है M power minus one, L power minus two, T power four, A square, यानी कि dimension of mass is minus one, dimension of length is minus two, and dimension of time is four, and dimension of ampere current is two. हो गया। चलो बेटा आप जरा देखिएगा परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस। तो जानते बेटा कि जब हम आप लिखते हैं कूलम्ब्स लॉ तो F equal to, F equal to one upon four pi epsilon naught Q square upon R square लेते हैं। अब यहाँ से एप्सिलॉन not का मान निकाल लीजिए, यानी कि जब भी आपको किसी भी देखो बेटा, जब भी कभी भी आपको किसी भी फिजिकल क्वांटिटी की डायमेंशन निकालना होता है बेटा, तो कोई एक फार्मूला ऐसा याद करिए जो स्टैंडर्ड फार्मूला हो, तो कोई एक ऐसा स्टैंडर्ड फार्मूला आप याद करिए कि जिसमें वो चीज़ आती हो।
कोई ये फार्मूला आप याद करिए कि जिसमें वह चीज़ हो और जिसमें वह चीज़ है वह फार्मूला ले दीजिए, और जिस क्वांटिटी को लेना हो उसको लेफ्ट ले लीजिए, जिसका निकालना हो उसको लेफ्ट ले लीजिए, बाकी सबको राइट हैंड कर दीजिए बस। अब वहाँ पर, वहाँ पर देखिए जो कटने वगैरह वाली चीज़ें हों उनको कट कर दीजिए और उनको फंडामेंटल के रूप में बदल दीजिए, यानी कि उनको तब तक काटिए पीटिए जब तक कि वह फंडामेंटल के रूप में ना आ जाए। आप फंडामेंटल के रूप में आ जाए तो जानते हैं कि बस अब वही सेवन फंडामेंटल क्वांटिटी उन्हीं सात में से कुछ होगा, उसमें से दो ही हो सकता है, एक भी हो, एक ही हो सकता है, पूरा का पूरा कट भी सकता है, यानी सबका जीरो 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 आ सकता है ना, या तो जिसमें चार हो सकते हैं, तो बस यही देखना है। चलिए बेटा, अब जैसे परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस, अब आपको एप्सिलॉन का बताना बेटा, देखिए तो एप्सिलॉन बराबर क्या आया, देख रहे हैं फिर आप फार्मूले में एप्सिलॉन not a left कर दीजिए, बाकी सबको राइट कर दीजिए। आप फोर पाई, फोर पाई तो डायमेंशनलेस क्वांटिटी, उसको छोड़ दीजिए। चलो बेटा, तो देखिए यहाँ पर एप्सिलॉन not बराबर सो मच ले सकते हैं आप। अब जब डायमेंशन निकालना होगा बेटा तो फोर पाई की हमको कोई जरूरत नहीं बेटी, हटा छोड़ दिया, और ऊपर क्यू स्क्वायर है तो ये स्क्वायर टी स्क्वायर हो गया, क्यू का क्यू बराबर I T होता है, तो ए स्क्वायर टी स्क्वायर हो गया, और अपान एफ यानी कि M L T power minus two और इंटू आर स्क्वायर यानी लंबाई का स्क्वायर बेटा, लेंथ का स्क्वायर है तो एल स्क्वायर हो गया। अब इसे कट पिट कर दीजिए जो भी कटे उटे। अब देखो बेटा एम पर, देखो बेटा ऊपर यहाँ पर टू टी टू है ऊपर और टी यहाँ पर नीचे है बेटा, माइनस टू है, ऊपर जाके प्लस बन जाएगा फोर हो जाएगा, और एम ऊपर जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा। यहाँ पर, यहाँ पर एल जो बेटा यहाँ पर टू है और यहाँ पर वन है, थ्री है, और थ्री ऊपर जाके माइनस थ्री बन जाएगा। तो क्या बना देखिए क्या आ गया, तो permittivity of free space M to the power minus one, L power minus three, T to the power four, A power two. Dimension of mass is one, बेटा dimension of mass minus one, L का लेंथ का माइनस थ्री, सेकेंड का टाइम का बेटा फोर, और, अ, एम्पियर का करंट का टू हो गया। चलो बेटा अब है क्या सेल्फ इंडक्टेंस। तो बेटा सेल्फ इंडक्टेंस जानते हैं फार्मूला बेटा, इंड्यूस्ड ई एम एफ बराबर होता है minus L D I by D T होता है, होता है ना। अब वहाँ से एल की वैल्यू निकाला जाए तो induced E M F into D T upon D I हो जाएगा। L equal to so much लिख सकते हैं, लिख दिया बेटा। और ये पोटेंशियल डिफरेंस अभी भी इंड्यूस्ड, अब इंड्यूस्ड पोटेंशियल और, अ, कन्वेंशनल पोटेंशियल में कोई अंतर नहीं, पोटेंशियल पोटेंशियल है ना बेटा। तो वोल्ट उसका भी है, वोल्ट उसका भी है, तो बेटा तो अब वोल्ट का भी अभी हम लोग निकाले हैं पीछे कि M L square T power minus three A power minus one आया था। अब देखो बेटा इसमें जितना ज़्यादा से ज़्यादा आपको याद रहे उतना ही आपको फायदा होगा। तो M L square T power minus three A power minus one होगा, इंटू टी से मल्टीप्लाई कर दो बेटा, टाइम है ना, टी से मल्टीप्लाई किया। नीचे क्या है करंट, करंट का मतलब ए एम्पियर।
अब ए ऊपर गया तो बेटा ए ऊपर गया, अब क्या बन जाएगा एल का, तो बेटा M L square T power, T power क्या होगा बेटा, टी पावर माइनस टू, क्यों यहाँ पर एक टी बेटा प्लस है और यहाँ पर माइनस टू है, माइनस थ्री है, तो ए प्लस से ये कैंसिल हुआ माइनस टू, और ए नीचे से ऊपर गया बेटा, एक ऊपर पहले से था बेटा, यहाँ पहले से था और एक ऊपर से जा रहा है, हो गया बेटा। चलिए अब क्या है, permeability of the free space mu naught. जानते बेटा कि जो जैसे कूलाम का लॉ इलेक्ट्रोस्टैट में है, ठीक ऐसे ही बेटा मैग्नेटिज्म में है। अब यहाँ पे एफ बराबर क्या हो गया, mu naught by four pi constant है, तो बेटा ये फोर पाई कांस्टेंट हो गया, इसका डायमेंशनलेस क्वांटिटी है, जबकि म्यू का डायमेंशन होता है बेटा। अब देखो अब एम वन पोल स्ट्रेंथ है ना बेटा, पोल चार्ज की तरह से काम करता है, पोल स्ट्रेंथ है बेटा, यहाँ डिस्टेंस का स्क्वायर है, <clears throat> हो गया बेटा। चलिए अब म्यू नॉट की वैल्यू निकालना बेटा, तो म्यू नॉट की फा-, इसी फार्मूले से म्यू नॉट की वैल्यू लिख दीजिए, लिख दिया। अब चलिए अब डायमेंशन लिख दीजिए, फोर पाई हटा दीजिए, ये आर स्क्वायर है यानी एल स्क्वायर हो गया बेटा, फोर्स का डायमेंशन आपको पता ही है, M L T power minus two, और मास का जानते हैं बेटा एम स्क्वायर हो गया। नहीं बेटा ये मास नहीं है, ये पोल स्ट्रेंथ है बेटा, पोल स्ट्रेंथ, पोल स्ट्रेंथ का होता है एल इंटू ए होता है बेटा, लेंथ इंटू एम्पियर। और कहाँ से आया बेटा, चलिए यहाँ भी दिखाऊँ, अब देखिएगा, इसको नोट करिएगा ठीक से, अच्छी तरह से नोट कर लीजिएगा इसको। जानते हो बेटा कि magnetic moment M capital M बराबर क्या होता है, एम बराबर होता है बेटा एन आई ए होता है ना। तो मैग्नेटिक मोमेंट ना बेटा देखो, मैग्नेटिक मोमेंट बराबर क्या होता है बेटा, फार्मूला याद है, N I A, N number है, कोई डायमेंशनलेस क्वांटिटी है, आई, आई का ampere, A pi R square, pi pi छोड़ दीजिए, R square means L square. तो एम का क्या होता है बेटा, M naught A L square T naught, यानी ए एल स्क्वायर। और जानते हो बेटा कि जो पोल स्ट्रेंथ होता है स्मॉल एम से लिखते हैं, और स्मॉल एम पोल स्ट्रेंथ नहीं बेटा यहाँ पर लिख दीजिए पोल स्ट्रेंथ, और पोल स्ट्रेंथ बराबर होता है M upon L, magnetic moment upon length, यानी आया कितना तब M A L square T हो बेटा ना, एल से जब डिवीजन करेंगे तो ए एक एल कट जाएगा, या क्या बचा ए एल, ए एल हो गया बेटा। देखिए वही रखा है यहाँ पर ए एल, सॉल्व कर दीजिए, उसी को सॉल्व कर दे बेटा। म्यू नॉट का मान क्या पाएगा, M L cube T power minus two, L A का होल स्क्वायर करेंगे, एल स्क्वायर ए स्क्वायर हो जाएगा, ऊपर जाएगा बेटा, तो लास्ट में क्या मिलेगा, यस, हाँ नोट करिए इस बात को अच्छी तरह से, मैग्नेटिक परमेबिलिटी का।
मैग्नेटिक मोमेंट का क्या होता है बेटा, पोल स्ट्रेंथ का क्या होता है, क्या रिलेशन है, कौन सा फार्मूला लगाएँगे इसके लिए मैग्नेटिक मोमेंट के लिए बेटा। देखिए, देख रहे हैं ना, फोर्स बराबर mu naught by four pi M one M two upon R square, यहाँ से निकालेंगे म्यू नॉट की वैल्यू, और मैग्नेटिक मोमेंट लिखेंगे पहले, फिर स्मॉल एम का मान निकालेंगे बेटा, ये स्मॉल एम की वैल्यू ला के पुट कर देंगे इसमें, क्या मिलेगा आपको, एम बेटा, एक एल बचेगा क्योंकि नीचे दो एल है बेटा, कैंसिल हो गया, एक ही बचेगा, और यहाँ पर ए स्क्वायर है, ऊपर जाकर माइनस बन जाएगा बेटा, और यहाँ पर टी पावर माइनस टू पहले से ही है, हो गया। चलो बेटा, universal gas constant most important बेटा, जानते हो कि पी बी बराबर एन आर टी ना पढ़े बेटा, पी बराबर एन आर टी, यानी क्या बेटा, number of moles, number of moles. तो बेटा आर बराबर कितना होता है, P V upon N T लिख सकते हो बेटा। एन क्या है बेटा, एन यानी कि नंबर ऑफ मोल, यानी कि नंबर, नंबर ऑफ मोल बेटा, नंबर, नंबर पर मोल कर सकते हैं बेटा, कि नंबर पर मोल, यानी कि यह इक्वेशन जब आप लिखते हो बेटा कि P V equal to R T लिखते हो ना, तो यहाँ मोल की संख्या कितनी होती है, वन मोल होती है। वन मोल का मतलब क्या हो गया, पर मोल के लिए आप निकाल रहे हैं इक्वेशन। चलिए अब आर बराबर क्या हुआ, आर देखो बेटा, अब आर बराबर क्या हुआ, पी वी ना बेटा, पी वी हो गया, और टी आर को यहाँ है ही नहीं, किसके लिए था, वन मोल के लिए, पर मोल के लिए था। यानी नहीं बेटा ये किसका हो गया, पी प्रेशर का, M L power minus one T power minus two, और ये वॉल्यूम का एल क्यूब हो गया, और टी के लिए केल्विन, पर मोल था, मोल से डिवीजन कर दिया बेटा, तो पूरा क्या बना, एम एम एल पर दो बेटा, एल पर माइनस वन, और यहाँ है थ्री, थ्री से माइनस वन कट गया, एल स्क्वायर हो गया। अब टी पर दो बेटा, टी पर माइनस टू, टी पर माइनस टू, मोल ऊपर गया, मोल पर माइनस वन, टेम्परेचर भी ऊपर गया, केल्विन पर माइनस वन, तो क्या बना, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट का क्या बना बेटा, हाँ, गैस कांस्टेंट का क्या बना, M L square T पर माइनस टू के पर minus one mole minus one. Okay, हाँ गैस कांस्टेंट का नोट कर लीजिए। हो बेटा, नेक्स्ट चलिए अब बेटा, अब देखो कुछ और डायमेंशन है, यहाँ भी देख लियो। देखो बेटा बोल्ट्जमान कांस्टेंट, देखो बेटा बोल्ट्जमान कांस्टेंट क्या होता है बेटा, तो बोल्ट्जमान कांस्टेंट बेटा देखो के स्मॉल के से आप जानते हो बेटा, तो के बराबर क्या होता है, जिसको आप कहते हैं बोल्ट्जमान कांस्टेंट, तो स्मॉल के बराबर क्या होता है, R upon N, R R gas constant है, एन नंबर ऑफ मोल्स, यानी कि नंबर ऑफ मोल्स मीन्स क्या होता है कि अवोगाद्रो संख्या पर, पर मोल, यानी कि मोल ऊपर चला जाएगा।
अब के की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, आर का भी मान अब निकाला आपने, M L square T power minus two के पावर माइनस वन मोल इनवर्स ना बेटा, ये मोल ऊपर जा रहा है, यानी कि गैस कांस्टेंट में से यदि मोल हटा दिया जाए बेटा, मोल से मोल कैंसिल हो गया। गैस कांस्टेंट का जो आता है ना बेटा, अभी भी निकाले हो जाए है ना, उसमें मोल हटा दिया जाए तो बन जाएगा बोल्ट्जमैन कांस्टेंट ना बेटा, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट क्या हो गया, M L square T power minus two के पावर माइनस वन। ये बोल्ट्जमैन का बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए, वहाँ एग्जाम में जल्दबाजी में नहीं समझ में आएगा कैसे निकालें। हो गया, हो बेटा, देखो तो ये बोल्ट्जमैन कांस्टेंट होगा बेटा। चलिए अब थर्मल कंडक्टिविटी देख लीजिए फटाफट। थर्मल कंडक्टिविटी बेटा, तो ये तो फार्मूला, ये तो सिंपल है बेटा। थर्मल कंडक्टिविटी कैसे निकालोगे, देखिए आसान है। क्यू बराबर क्या होता है बेटा, K A delta theta T upon delta X, delta T क्या है बेटा, टाइम है। तो, तो के देखो बेटा, अब के इधर रख लीजिए, बाकी सबको एक तरफ कर दीजिए। देखो बेटा, तो के इधर कर लिया, बाकी सबको एक तरफ कर दिया। आई के, के क्यू क्या है बेटा, क्यू हीट है, और हीट मतलब एनर्जी, एनर्जी का क्या होता है, M L square T power minus two, और डेल्टा एक्स यानी लंबाई है, लेंथ है, एल हो गया, और ए एरिया है, एल स्क्वायर हो गया, डेल्टा थीटा टेम्परेचर है, के हो गया, टी टाइम है बेटा, टी हो गया। बस सॉल्व कर दीजिए उसी को, कर दिया बेटा, क्या पाए, मिल गया होगा आपको M L T power minus three K power minus one मिल गया, मिल गया बेटा। चलिए अगला देखिए, थर्मल रेजिस्टेंस। थर्मल रेजिस्टेंस बराबर होता है बेटा आर एच, ए बराबर होता है एल अपान के लेंथ, थर्मल कंडक्टिविटी और एरिया। एल अपान के को थर्मल रेजिस्टेंस कहते हैं, लेकिन उससे निकालने बजाय आप इससे निकाल दीजिए, बहुत अच्छा है। आर एच बराबर क्या होता है बेटा, जानते हो क्या, आ, डेल्टा थीटा बेटा, डेल्टा थीटा अपान बेटा rate of flow of heat, यानी क्यू बाई टी, यह क्यू बाई टी है, यानी कि जिसको हम लोग एच कहते हैं बेटा ना, ये क्या है क्यू बाई टी, इसी को आप कहते हो H, rate of flow of heat. यानी बेटा, यानी कि क्या कह सकते हैं बेटा कि डेल्टा क्यू ना बेटा, डेल्टा थीटा ए, और यहाँ पर क्या अमाउंट ऑफ हीट है, या हीट है क्यू, और टी ऊपर चला गया। अब देखो बेटा डेल्टा थीटा हो गया बेटा, अब टी बेटा ये टी, टी ऊपर चला गया बेटा, तो ये टी, ये टी टाइम वाला है बेटा, और ये जो आया हुआ है ये उसका, और ये थीटा केल्विन, नीचे यह एनर्जी है M L square T power minus two. बना कितना बेटा, यानी कि थर्मल रेजिस्टेंस क्या होता है M power minus one L power minus two T power three into K. हाँ नोट कर लें ठीक से।
हो गया बेटा। हाँ, तो ये कुछ कठिन होते हैं बेटा, इनमें से यही सब आ जाता है, बहुत आसान है। तो ये फार्मूला बस याद रहना चाहिए, एक दो होते स्टार्टिंग नहीं थोड़ा सा होते हैं बेटा, उनको बस याद कर लीजिएगा। सुनो बेटा, अब यह है कौन सा कि सम, अ, डायमेंशनल फार्मूला। चलो बेटा, ये भी कुछ बचा हुआ अभी, आ जाओ देखो, देखो बेटा, अब यहाँ पर क्या है, ओके बेटा, कह रहा है कि same dimensional formula, okay same dimensional formula, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सेम डायमेंशनल फार्मूला बेटा क्या कहता है, क्या देता है ना बेटा कि, आ, इसमें चार पाँच क्वांटिटी दे देगा, आप कहेगा कि इसमें से किसका किसका डायमेंशन सेम होगा, याद है तब तो ठीक है, और नहीं तो फिर निकालिए, निकाल के सबका चेक करिए। देख बेटा, M L square T power minus two किसका किसका डायमेंशन होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको तो तुरंत नोट करिए कॉपी में बेटा। एम एल स्क्वायर ना बेटा, M L square T power minus two किसका किसका डायमेंशन होता है। देखो बेटा, energy, potential energy, kinetic energy, heat, electric energy, work, torque, enthalpy, ये सब का होता है बेटा M L square T power minus two, यानी कि जो एनर्जी का डायमेंशन है बेटा। हो गया। चलो अब जरा देखना बेटा, एम पावर डायमेंशन जीरो है, एल पावर डायमेंशन जीरो है, टी पावर डायमेंशन कुछ नहीं, मीन्स वन है। ये किसका किसका होता है, यानी कि ये टाइम है, सीधे सीधे आ गया टाइम है ना, केवल टाइम है बाकी कुछ नहीं है। तो टाइम किसका किसका होता है, देखो बेटा, एल बाई आर, इसको बोलते हैं ना time constant, R L circuit का टाइम कांस्टेंट, आर सी ना बेटा, आर सी इसको भी कहते हो time constant, under root L C इसको भी कहते हो बेटा, फ्रीक्वेंसी में जाता टाइम पीरियड आता है, निकालते हो ना, फ्रीक्वेंसी में वन अपान होता है तो टाइम पीरियड में ऊपर चला जाएगा। तो इनका, इसका भी डायमेंशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका डायमेंशन, इसका डायमेंशन, इसका डायमेंशन, किसके डायमेंशन बराबर है बेटा, टाइम के डायमेंशन बराबर है। अब देखना बेटा अगला, M L T power minus one, यानी ये तो वेलोसिटी दिख रहा है बेटा, तो बेटा तो वन अपान, ध्यान दीजिएगा बेटा, one upon under root mu naught epsilon naught, और फिर क्या वेलोसिटी, स्पीड, और जानते हो बेटा ई बाई बी को बी कहते हैं, सी कहते हैं ना, इसको कहते हैं सी भी क्या है, स्पीड ऑफ द लाइट, और भी वेलोसिटी ही है। तो ये सबका डायमेंशन क्या है बेटा, ये सबका डायमेंशन, इन सभी का डायमेंशन एक है, यह M L T power minus one. चलो बेटा अब यहाँ पे देखिए ये किसका किसका होता है भाई, M L square T power minus two K power minus one, यानी कि एनर्जी अपान थीटा है ना, ये क्या शो कर रहा है, एनर्जी और अपान टेम्परेचर शो कर रहा है बेटा। किसका किसका होता है यह, देखिए बेटा बोल्ट्जमैन कांस्टेंट याद कर लीजिए, ऐसे एनर्जी अपान टेम्परेचर कर दीजिएगा तो अंत ही बोल्ट्जमैन का निकल जाएगा। और, और इंट्रॉपी क्या बेटा, जानते हो ना इंट्रॉपी क्या होती है, इंट्रॉपी होती है बेटा D Q upon D T होता है ना बेटा इंट्रॉपी, यानी कहते हो कि अमाउंट ऑफ हीट क्यू किस पर, डी क्यू अपान टी बोलते हो ना बेटा इसको।
चले अब देखो बेटा और कौन सा है, M L square T power minus one, बहुत ही इंपॉर्टेंट। किसका किसका, एंगुलर मोमेंटम और प्लांक कांस्टेंट, ये तो बार बार पूछता है एग्जाम में बेटा। एंगुलर मोमेंटम और प्लांक कांस्टेंट का क्या होता है, यस एक ही होता है बेटा। देखो अब फिर देखिएगा M power zero, L power minus one, T power zero, यानी कि एल पावर माइनस वन, यानी कि लेंथ का inversely proportional, one by L कह सकते हैं आप। कौन कौन होते हैं बेटा, रिडबर्ग कांस्टेंट और प्रोपेगेशन कांस्टेंट। जानते हैं बेटा प्रोपेगेशन कांस्टेंट क्या होता है, टू पाई बाई लेमडा होता है। और रिडबर्ग कांस्टेंट भी जानते हैं बेटा, आर बराबर होता है क्या, वन अपॉन लेमडा, जो लाइमन सीरीज, बामर सीरीज, हाँ ब्रैकेट सीरीज, फुंड सीरीज पढ़े बेटा, वहाँ पर आता है। अब देखो बेटा अगला, अब कह रहा है कि M L naught T power minus two, यानी कि एम और टी पावर माइनस टू, किसका किसका बेटा, बहुत ही important, surface tension, surface energy, force, force constant of the spring, ये तीन का बेटा ये डायमेंशन ये होता है। M T power minus two, तो बेटा एल को छोड़ दो याद करने का शॉर्टकट तरीका, M T power minus two, तो M T power minus two बस इसको याद करो। कौन कौन है, surface tension, surface energy, force constant. Force constant याद आ रहा बेटा, फोर्स कांस्टेंट एफ बराबर क्या होता है, माइनस के एक्स, तो के क्या है, force constant, F by X. चलो बेटा अब क्या है, देखो बेटा एम, बेटा एम का डायमेंशन जीरो, एल का डायमेंशन जीरो, टी का डायमेंशन माइनस वन। अब ये किसका किसका बेटा देखो कौन कौन है, फ्रीक्वेंसी, क्यूरी, क्यूरी जानते हो बेटा ना, डिसइंटीग्रेशन पर सेकेंड, क्या बोलेंगे क्यूरी, क्यूरी किसका यूनिट बेटा, डिसइंटीग्रेशन, डिसइंटीग्रेशन ना बेटा पर सेकेंड, बात समझो बेटा। तो देखो बेटा डिसइंटीग्रेशन पर सेकेंड यानी कि सेकंड ऊपर जाएगा, माइनस वन, टी पर माइनस वन बनेगा, तो टी पर माइनस, देखो फ्रीक्वेंसी का भी जानते हो बेटा, एन बराबर वन बाई टी होता है, तो इसमें भी टाइम ऊपर टी, टी इनवर्स हुआ, यहाँ पर भी टी इनवर्स हुआ। देखो बेटा वेलोसिटी ग्रेडियंट बेटा, वेलोसिटी ग्रेडियंट, वेलोसिटी ग्रेडियंट क्या होता है बेटा, L T power minus one upon length, length के साथ वेरिएशन यानी पर यूनिट लंबाई में वेलोसिटी में परिवर्तन, तो लंबाई से लंबाई बेटा कैंसिल हो गया, टी पावर माइनस वन बना ना। एंगुलर वेलोसिटी जानते बेटा, डेल्टा थीटा अपान टाइम था ना, डेल्टा थीटा डायमेंशन लेस, ऊपर गया टी पावर माइनस वन बना, ठीक। तो बेटा तो क्या क्या, frequency, curie, velocity gradient, angular velocity, सबका डायमेंशन एक होता है। क्या पढ़ रहे हो, p100physics में S D Pandey, S D P sir, okay बेटा। अब देखो बेटा M naught L square T power minus two, तो ये क्या होता है बेटा, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल और लेटेंट हीट, इन दोनों के आपस में बराबर होते हैं, याद रहे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल और लेटेंट हीट। लेटेंट हीट क्या होता है बेटा, लेटेंट हीट क्या होता है पढ़े ना, हाँ थर्मोडायनेमिक्स हमेशा बेटा सब हीट में पढ़ा चुका हूँ, बहुत ज़बरदस्त सब कुछ है वहाँ पर।
आ जाओ नेक्स्ट। अब देखो बेटा, order of the magnitude of the physical quantities ना बेटा। चलो पढ़ने का तरीका क्या है थोड़ा सा देख लो फटाफट। टेन पावर जब वन होता है बेटा तो इसको डेका बोलते हैं, टेन पावर टू होता है तो देखो बेटा इसको हेक्टो बोलते हैं, टेन पावर थ्री होता है तो इसको किलो बोलते हो ना, टेन पावर सिक्स होता है बेटा तो इसको मे-, मेगा बोलते हो, टेन पावर नाइन होता है तो गीगा बोलते हो, टेन पावर ट्वेल्व होता है तो बेटा टेट्रा बोलते हो ना, टेन पावर फिफ्टीन को पेटा बोलते हो, टेन पावर एटीन को एक्सा होता है बेटा, और टेन पावर ट्वेंटी वन का जेट्टा होता है, और टेन पावर ट्वेंटी फोर का योटा होता है बेटा। तो इंटरनेशनल सोसाइटी ने इसको बेटा ना फिजिक्स में बेटा वेट एंड मेजरमेंट की इंटरनेशनल सोसाइटी ने इसको क्या दिया बेटा, मान्यता दिया हुआ है। अब मैं अभी यहाँ पर लिख दूँ बेटा कि टेन पावर ट्वेंटी एट को एस डी पी बोलते हैं तो क्या मान्यता मिलेगा? नहीं मिला है ना बेटा। हाँ, लेकिन जो मान्यता मिला हुआ है तो स्टैंडर्ड वैल्यू ये है बेटा। एक बार फिर से देख लो ना, क्या बेटा, ten power one deca, ten power two hecto, ten power three kilo, ten power six को क्या बोलते हैं बेटा मेगा, यानी सफिक्स लगा देंगे mega, ten power nine giga, ten power twelve tetra, ten power fifteen peta, ten power eighteen hexa, ten power twenty one zetta, ten power twenty four yotta. Okay next चलो formula of trigonometry, yes very important बेटा। तो आपको फार्म-, अ, ट्रिग्नोमेट्री का फार्मूला मैथ वाले बच्चों को तो ऐसे भी याद होगा बेटा, लेकिन मेडिकल वाले बच्चे तुरंत नोट कर लें कॉपी में। और आपको देखिए न्यूमेरिकल यदि हंड्रेड परसेंट मारना है फिजिक्स में नंबर बेटा, फिजिक्स में हंड्रेड परसेंट नंबर मारना बिल्कुल पक्का, यानी सेवन हंड्रेड प्लस नंबर लाना बेटा टोटल ओवरऑल मिला करके, और फिजिक्स में आपकी हंड्रेड परसेंट नंबर लाना बेटा, तो हर चीज़ें फार्मूला वगैरह ट्रिग्नोमेट्री का ना, थोड़ा ज्योमेट्री का नॉलेज चाहिए, ट्रिग्नोमेट्री का थोड़ा सब कुछ चाहिए ना, तो सब तैयार होना चाहिए। मान लीजिए कोई इक्वेशन भी है, बहुत सारे ऐसे इक्वेशन देखे होंगे अभी इससे पहले हम कोई, अ, अ, लेक्चर था कोई भी वहाँ पर कि, अ, कौन सा लेक्चर था बेटा अभी मैं बताऊँ, जस्ट इससे पहले वाला जो वीडियो था ना, जस्ट इससे पहले वाले में देखे होंगे कि वहाँ पर आया था बहुत ज़्यादा ट्रिग्नोमेट्री का फार्मूला आ रहा था बार बार, इंक्लाइन प्लेन का एक जस्ट इस पहले दिया हुआ इंक्लाइन प्लेन, तो इंक्लाइन प्लेन में देखे होंगे बेटा कि वहाँ पर कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करवाए बाद में तो ट्रिग्नोमेट्री की बहुत ज़्यादा हमको ज़रूरत थी। वहाँ पर आया था two cos A, two का, अ, two cos A sine B आया करके आया था बेटा, उसको चेंज करना था, बदलना था maximum height, maximum range incline plane पर निकालने के लिए, ठीक बेटा। तो अब वहाँ देखे होंगे मैं फार्मूला यूज़ किया था, तो ये आपको याद रहे तो द बेस्ट है, ये बहुत ज़्यादा टेंशन लेने का नहीं है, मेन मेन जो होते हैं बस वो याद रहे और ज़्यादा नहीं। चलिए फिर आप, मैं आपको देखिए यहाँ पर लिख दिया हूँ ताकि आपको खोजना ना पड़े कि कहीं पर कोई भी चीज़, सब कुछ p100physics पर सब कुछ अवेलेबल हो, इसलिए मैं यहाँ पर दे दे रहा हूँ बेटा। देखिए एक बार सस्ती निगाह से देख लिया जाए, साइन ए प्लस बी बराबर तो बेटा, अब इसमें जो भी ना याद हो आपको आप नोट करते जाइएगा, इसलिए मैं देखो कलर मैं चेंज कर दिया हूँ लिखते समय ना बेटा। चलिए तो साइन ए प्लस बी, हाँ बेटा ऊपर वाला वाइट वाला लिख लो, नोट कर लो, sine A plus B sine A cos B plus cos A sine B. Okay बेटा, हाँ चलो तो लिखो, मैं आराम करता हूँ तब तक, हाँ लिखो।
बोलते जाओ जैसा कहो, sine A minus B sine A cos B minus cos A sine B. चलो बेटा अब ग्रीन कलर पे आ जाओ, यहाँ पे कास ए प्लस बी और cos A minus B note करो, cos A plus B cos A cos B minus sine A sine B, cos A minus B cos A cos B plus sine A sine B. ध्यान देना, यहाँ माइनस तो वहाँ प्लस है। हाँ येलो कलर पे आ जाओ ना बेटा, two sine A cos B बराबर क्या होता है, ध्यान दो, two sine A cos B, देखो बेटा यही हम फार्मूला बता रहे थे, वहाँ जरूरत पड़ी थी, तो टू साइन ए इसकी दे बेटा ये वाला, इसी की जरूरत पड़ी थी हम लोगों को। तो two sine A cos B बराबर क्या होता है बेटा, sine A plus B plus sine A minus B, और two cos A cos B sine B बराबर क्या होता है बेटा, sine A plus B minus sine A plus B, sine A plus B minus sine A minus B. ना बेटा वहाँ ट्रिग्नोमेट्री हम लोगों को तो वहाँ इंक्लाइन प्लेन पर इसकी जरूरत है बेटा सॉल्व करने के लिए, कहीं किसी की जरूरत पड़ सकती है न्यूमेरिकल सॉल्व करते समय। चलो बेटा अब यहाँ पर देखो आ जाओ व्हाइट पर आ जाओ। अब two cos A cos B के भी लिखने की जरूरत पड़ जाए बेटा, two cos A cos B यदि इसको सॉल्व करने की जरूरत पड़ जाए तो क्या करोगे, cos A plus B plus cos A minus B कर देना। Two sine A sine B दोनों साइन साइन रहे तो क्या करोगे, cos A minus B cos A plus B कर देना बेटा। ओके चलो बेटा टेन ए प्लस बी, हाँ ना बेटा देखो याद है कि भूल गया है, टेन ए प्लस बी बार क्या होता है, tan A plus tan B. देखो बेटा यहाँ ध्यान देना नीचे माइनस रहता है, one minus tan A tan B, tan A minus B बराबर क्या होगा बेटा, tan A minus tan B. देखो बेटा यहाँ पर जब माइनस है ना तो यहाँ नीचे प्लस होगा बेटा, यहाँ माइनस होगा, ध्यान देना, tan A minus tan B upon one plus tan A tan B. हाँ बेटा sine C plus sine D वाला फार्मूला तो जानते हो बेटा, बहुत बार बार यूज होता है। तो sine C plus sine D बराबर क्या बेटा, two sine C plus D by two cos C minus D by two. Okay हाँ नोट करो बेटा, जिसकी जरूरत हो बेटा नोट कर लो सब, हाँ सबकी जरूरत है, सब एक बार याद कर लो, याद रहना चाहिए सब। Sine C minus sine D बराबर क्या बेटा, two cos C plus D sine C minus D by two. हो बेटा। चलो अब देखो cos C plus cos D बराबर two cos C plus D by two into cos C minus D by two, ठीक बेटा। और cos C minus D by two रहे तो क्या करोगे बेटा, cos two cos C minus D by two sine D minus C by two. देखो ध्यान देना यहाँ पर डी माइनस सी है बेटा, यहाँ ध्यान देना, हाँ नोट करो ठीक से इसको, हो गया। चलो बेटा और आगे आप जा देखना बेटा, साइन टू ए बराबर क्या होता है जानते हो, याद होगा, two sine A cos A, और कास टू ए बराबर, कास टू ए बराबर तो तीन तरह से ले सकते हो, cos square A minus sine square ले सकते हो, one minus two sine square A भी ले सकते हो बेटा, two cos square A minus one भी ले सकते हो। ओके बेटा अब आ जाओ थोड़ा सा और सुपर चीज़ें जानते हो बेटा, ये है हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये है हम लोग का सेकंड क्वाड्रेंट, ये है थर्ड क्वाड्रेंट और ये है फोर्थ क्वाड्रेंट, जानते हो बेटा। और देखो बेटा यहाँ क्या था फार्मूला याद करने का बहुत अच्छा मैजिक का तरीका, ए मतलब ऑल, यस, यस मीन्स क्या बेटा साइन, साइन एंड कोसेक बेटा, तो साइन और कोसेक यानी कि साइन और कोसेक आ, का मान जब हम निकालेंगे तो जो भी कुछ आएगा बेटा ना, तो साइन एंड कोसेक यानी कि साइन एंड कोसेक का जो वैल्यू पुट करेंगे बेटा, तो यानी कि सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कोसेक पॉजिटिव होगा। यहाँ पर सभी ऑल ए, ए मीन्स बेटा A S T C all positive, sine and cosec positive, tan and cot positive, और चौथे में बेटा cos, cos and sec positive. अब चलो बेटा, अब देखो बेटा सेकंड क्वाड्रेंट की यदि बात किया जाए, सेकंड क्वाड्रेंट देखो बेटा साइन 90, तो पहला जानते बेटा कि हर क्वाड्रेंट 90 90 डिग्री का होता है, तो साइन देखो बेटा साइन 90, 90 में कुछ भी जोड़ोगे, 2 डिग्री 10 डिग्री 20 डिग्री को भी जोड़ोगे तो सेकंड क्वाड्रेंट में चला जाएगा। तो चूंकि कहे हो कि साइन पॉजिटिव होता है तो जोड़ने पर जो आया ना बेटा, देखो साइन में देखो जोड़ रहे हो ना, तो जोड़ने पर जो आया that will be the positive, यानी कि साइन 90 प्लस थीटा है ना बेटा, तो साइन सेकंड में पॉजिटिव होता है, सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कोसेक, देखो बेटा साइन और कोसेक यानी दो पॉजिटिव है, और बाकी देखो बेटा cos 90 plus theta minus sine theta, यानी सब बाकी सब बेटा कॉस देख रहे हो माइनस साइन। अच्छा 90 और 270, 90 और 270, 90 और 90, 90 और 270, 90 का मल्टीपल है ना बेटा 270, तो 90 और 270 में खाली चेंज होते हैं, यानी कि 90 क्या है कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है ना बेटा, तो, तो साइन का कॉस, कॉस का साइन बनता है, बाकी 180 प्लस 180 माइनस में कोई चेंजिंग नहीं होगा बेटा। देखो तो कॉस 90 प्लस थीटा ना क्या बनेगा minus sine theta, tan 90 plus theta बेटा माइनस कर दो बेटा, टेन का माइनस काट हो गया बेटा, काट का देखो बेटा माइनस टेन हो गया। ये किसमें जा रहे हैं सब सेकेंडरी, सब सेकंड क्वाड्रेंट में है देखो बेटा, है ना, सेकंड क्वाड्रेंट में है, सेकंड क्वाड्रेंट में है ना बेटा, देखो सेकंड क्वाड्रेंट, तो या तो 90 प्लस थीटा कहो बेटा या 180 माइनस थीटा कहो, तभी वो किसमें होगा सेकंड क्वाड्रेंट में होगा हाँ बेटा, नोट कर लो सारी बातें। साइन 180 माइनस थीटा देखो बेटा, अब 180 डिग्री है तो साइन चेंज होगा नहीं, क्योंकि बेटा ना सप्लीमेंट्री एंगल है, कंप्लीमेंट्री एंगल नहीं है ना बेटा, नाइन यानी 90 नहीं है, 90 में चेंज होते हैं और यहाँ पर नहीं होगा ना बेटा, 180 में नहीं होता है, 180 प्लस 180 माइनस में कोई चेंज नहीं होता बेटा, 90 और 270 में साइन का कास उल्टा बन जाता है। तो देखो बेटा यहाँ पर साइन 180 माइनस थीटा बराबर क्या बना sine theta, cos 180 minus theta बराबर क्या बनेगा बेटा माइनस कॉस थीटा। क्या हो देखो बेटा यहाँ पे साइन है ना, और जानते हो कि साइन क्या होता है, साइन पॉजिटिव होता है, उसमें ए एस सेकंड क्वाड्रेंट में जाएगा ये <clears throat> हो बेटा।
बस वैसे ही याद करें, बहुत ही सिंपल है याद, सब याद करने की जरूरत नहीं है। ए एस टी सी याद रहे बस, नहीं बेटा <coughs> तो बस ये फार्मूला केवल याद रहे बस, ए एस टी सी, सब पॉजिटिव, सब पॉजिटिव होते हैं पहले क्वाड्रेंट में। Sine and cosec positive only, sine and cosec, sine and cosec positive होंगे बेटा। यहाँ पर टेन एंड कॉट पॉजिटिव, यहाँ पर कॉस एंड सेक पॉजिटिव, बस इतना ही याद हो, सब याद हो गया बेटा। हाँ देख लीजिए, कहीं पर भी डाउट हो चेक कर लो सब। Cosec one eighty minus theta बेटा, cosec theta, sec one eighty minus theta बराबर माइनस सेक थीटा, सेकंड क्वाड्रेंट में है ना बेटा, सेकंड में कोसेक पॉजिटिव होता है, सेकंड में ना बेटा, देख रहे हो ये माइनस होता है, काट माइनस होता है, टेन माइनस होता है ना बेटा, देखो कॉस है माइनस होता है, साइन है देखो पॉजिटिव होता है, सेकंड क्वाड्रेंट में one eighty minus theta second quadrant में है बेटा, ठीक। चलो बेटा अब ऐसे ही बेटा, अब ऐसे ही थर्ड क्वाड्रेंट में, थर्ड क्वाड्रेंट में देखो बेटा A S T C T, T यानी टी क्या कि टाइम टेन एंड कॉट बेटा, तो one either one eighty plus theta third quadrant में कब जाएंगे आप, जब एक सौ अस्सी में जोड़िए या नहीं तो दो सौ सत्तर में से माइनस करिए, तो थर्ड क्वाड्रेंट में आप जाएंगे, ठीक बेटा। अब थर्ड में क्या होगा नहीं बेटा, tan one eighty plus theta, एक सौ अस्सी डिग्री है, टेन का टेन ही रहेगा, चेंजिंग होना नहीं है यहाँ पर। और होगा क्या कि थर्ड में जा रहे हैं तो टेन और काट पॉजिटिव होने हैं बेटा, देखो टेन और काट पॉजिटिव होने हैं, बाकी सब माइनस होने हैं, यानी कि tan two seventy minus theta कर दिया जाए, ध्यान दीजिएगा tan two seventy minus theta यानी कि टू सेवेंटी, यानी टू सेवेंटी में से जब कुछ भी माइनस करेंगे तो किस में आएंगे, थर्ड क्वाड्रेंट में। तो थर्ड क्वाड्रेंट में क्या होता है बेटा, tan two seventy minus theta करो बेटा तो माइनस प्लस कॉट, और cot two seventy minus theta बड़ा प्लस टेन, टू सेवेंटी है ना बेटा, तो कम्प्लीमेंट्री बन जाएगा। कम्प्लीमेंट्री मीन्स कि टेन का काट और काट का टेन, और ऑल अदर इन दोनों को छोड़ो बेटा सब माइनस होंगे बेटा, देखिए सब माइनस होंगे। Sine one eighty plus theta minus sine theta, cos one eighty plus theta बेटा minus cos theta, sec one eighty plus theta बराबर minus sec theta, cosec one eighty plus theta बराबर माइनस कोसेक थीटा बेटा। और fourth quadrant two seventy plus theta कर दो बेटा, टू सेवेंटी प्लस थीटा, तो बेटा A S T C cos and sec बेटा cos two seventy plus theta ना बेटा, टू सेवेंटी है, नाइन्टी का मल्टीपल है बेटा टू सेवेंटी, तो नाइन्टी का मल्टीपल कम्प्लीमेंट्री हो गया, कम्प्लीमेंट्री मीन्स चेंज होगा, तो cos two seventy minus theta देखो बेटा साइन थीटा पॉजिटिव ना, कॉस है ना, और कॉस ही यही वैल्यू कॉस ही क्या होती है, पॉजिटिव होती है उसमें, आकाश और इसका ये इनवर्स सेक ये दोनों पॉजिटिव होंगे बेटा, टू सेवेंटी प्लस थीटा देखो बेटा पॉजिटिव, बाकी सब, बाकी सब माइनस होंगे। Sine two seventy plus theta कहो तो minus sine theta, tan two seventy plus theta बराबर क्या होगा minus cot theta, cosec two seventy plus theta बराबर माइनस सेक थीटा।
कॉस और सेक को छोड़ोगे बेटा आप सब, हो गया बेटा। तो ये था थोड़ा सा आ, सिंपल सी बात है बेटा। और एंगल वगैरह याद करने का तरीका जानते हो बेटा? नहीं तो फिर बताइएगा तो भी बताऊंगा कि तरीका याद होगा तो ठीक है, अदरवाइज मैं कुछ स्पेशल बता दूंगा कैसे एंगल याद रखते हैं बेटा। फिलहाल अभी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, पहले ज़्यादा उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है देखो बेटा। ओके, अब हो शुरू हो गया हम लोगों का क्या, जिसका हमें था इंतज़ार। ओके बेटा, चलिए important questions, important question. Okay बेटा, अब, अब यहाँ पर बेटा तो जैसा कि मैं अभी अभी बताया हूँ आपको ना बेटा कि मैं अभी इस लेक्चर बेटा दो पार्ट में दे रहा हूँ आपको। तो अभी इसमें ज़्यादातर थ्योरी है और हम लोग यहाँ पर लिए हैं, आगे पंद्रह बीस न्यूमेरिकल होंगे। तो अभी बहुत अच्छा वो सभी बहुत छोटे न्यूमेरिकल्स नहीं है, थोड़ा ठीक ठाक सा न्यूमेरिकल, जहाँ कंसेप्ट जहाँ आप गलती करने की चांसेज है। अब हम हमको ये पता है बेटा कि आप फोर्स का डायमेंशन जानते हैं, मुझे मालूम है, नहीं जानते हैं तो मैंने वो भी बताया है। वर्क का डायमेंशन कैसे निकालना है तो मैं वो भी बताया हूँ, है ना। अभी देखे होंगे, मैं बहुत छोटी छोटी चीज़ों से शुरू किया हूँ, इसलिए कि हो सकता है कि हमारा कोई प्यारा स्टूडेंट न जानता हो, इसलिए बहुत छोटे छोटे से। हाँ, लेकिन जो क्वेश्चन आपको आने हैं तो इतना छोटा नहीं पूछेगा, वह डेंसिटी का नहीं पूछेगा, वह वेलोसिटी और, आ, एक्सेलरेशन और फोर्स का डायमेंशन नहीं पूछेगा, वह पूछेगा तो एक्सपोनेंट लगा के पूछेगा, वह लाग लगा देगा पूछेगा, वह साइन और कास दे करके पूछेगा। तो उसका आपको प्रैक्टिस कौन कराएगा? कौन? कोचिंग आपका जहाँ पढ़ते हो कदापि नहीं कराएंगे, कदापि नहीं कराएंगे। वो कहाँ मिलेगा? p100physics पे मिलेगा बेटा। क्यों? हम आपके साथ ज़बरदस्त मेहनत करते हैं इसलिए कि चैनल को हमको बेटा हिट कराना है। और जहाँ यदि कहीं पढ़ते हैं तो यदि आप कहीं पढ़े होते बेटा तो वो फीस उस आपको ले चुके होंगे। <laughs> अब जितना पढ़ पढ़ा चुके हो पढ़ चुके आप। अब अगले साल फीस देने की तैयारी करेंगे तब अगले साल फिर पढ़ाएंगे। और यहाँ क्या बेटा, यहाँ फ्री में हम दे रहे हैं। क्यों? चैनल चलाना है तो यहाँ पर द बेस्ट देंगे, वो वहाँ द बेस्ट नहीं देंगे। क्यों? वहाँ से तो जो आपसे पाना था पा चुके हैं वो, अब बहुत ज़्यादा और रिजल्ट विजल्ट वो मैनेज कर लेंगे। बात समझिएगा अच्छी तरह से, क्योंकि मैं बेटा बीस साल कोचिंग चलाया हूँ ना अभी, अभी बीस बाईस साल एज ए डायरेक्टर, ठीक। हाँ, और तो बेटा तो फिलहाल बच्चे तो आपको यहाँ द बेस्ट मिला बेटा। तो अब कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं बेटा कि जहाँ बहुत ही ज़्यादा डीप कंसेप्ट होते हैं, पक्का यदि आप, अ, पहले से यदि नेक्स्ट साल करके जाए एग्जाम के दिन तो वह क्वेश्चन आपसे गलत हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट गलत हो जाएगा, नहीं सही होगा।
यानी कि ये बात पहले देखना जरूरी होता है। तो ऐसे क्वेश्चंस बेटा मैंने विशेष करके वही लिया है, सब ऐसे ही क्वेश्चंस, ज़्यादातर मैं ऐसे ही क्वेश्चंस लिया हूँ, क्योंकि अब सिंपल सिंपल, अब सिंपल से जो डायमेंशन है बेटा आप वो निकाल लेंगे आप। और यदि कहीं कोई जरूरत होती है बेटा तो आप तुरंत हमको बस कमेंट में लिख दीजिएगा कि सर इस चीज़ का डायमेंशन हमको नहीं आ रहा है, या, अ, थोड़ा सा इस पोर्शन को ना बेटा बता दीजिए, तो मैं तुरंत बता दूंगा आपको। लेकिन हमने कुछ छोड़ा नहीं है ना, वीडियो को थोड़ा दो चार बार ठीक से देखिएगा, कॉपी और पेन लेकर के लिस्ट बनाइएगा, आ, नोट कर लीजिएगा सब। और किसी भी का डायमेंशन में कोई द-, दिक्कत होती है तो तुरंत हमको कमेंट में लिख दीजिएगा कि सर थोड़ा एक बार वीडियो डाल दीजिए, तो मैं दस मिनट का, पाँच मिनट का, आधे घंटे का, एक घंटे का जो भी वीडियो होगा बेटा बना के डाल दूंगा तुरंत, जो मैसेज मिलेगा आपका। ठीक, ओके, चलो बेटा अब बात रही है कि आगे क्वेश्चन कैसे है बेटा, तो आगे क्वेश्चन बहुत ही जब बहुत ही ज़बरदस्त है। तो मैं कोशिश किया बेटा कि बहुत आसान नहीं सारे क्वेश्चन, क्योंकि अब थ्योरी में हो ही गया कि सब कैसे निकालेंगे। अब कुछ क्वेश्चन देखते हैं और इसके बाद <clears throat> जो बाकी के क्वेश्चन है बेटा वह जस्ट इसका अगला पार्ट, नेक्स्ट पार्ट, यानी कि unit dimension measurement part second में आपको सब एकदम जितने भी हैं टोटल सारे न्यूमेरिकल्स मिल जाएंगे। फिलहाल अभी जो सामने पहले उनको देखते हैं। कह रहा बेटा कि ये physical quantity x equal to so much. देखिए पहला ही क्वेश्चन बहुत भयंकर आ गया ना बेटा, पहला ही क्वेश्चन पूरा भयंकर बेटा। कह रहा है कि ये physical quantity x equal to epsilon naught L delta V, L is a length बेटा, एल लेंथ है, और डेल्टा वी पोटेंशियल डिफरेंस है बेटा ना, बेटा डेल्टा वी पोटेंशियल डिफरेंस है। देखिए ये पोटेंशियल डिफरेंस है। कह रहा है कि नेम द फिजिकल क्वांटिटी, तो कह रहा बताओ कि यह एक्स फिजिकली क्या है, एक्स का नाम बताना है। अब इसको सीखने, यदि ये कहिए कि आप पहले से नहीं सीखे हैं तो दिक्कत होगी बेटा। अब ऐसे ही ये क्वेश्चन नहीं है, ऐसे ही सारे क्वेश्चंस हैं, बहुत ही ज़बरदस्त। आईआईटी निकालना है, नीट में हंड्रेड परसेंट मारना है, तो p100physics पे ज़बरदस्त प्रैक्टिस करिए। चलिए फिलहाल आइए, अब यह फिजिकल क्वांटिटी क्या बेटा, इसका नाम बताना है हमको। आप एप्सिलॉन नॉट अभी अभी पढ़े हैं, आप सिखाया हूँ वहाँ पे अभी, और एल, एल लेंथ है, डेल्टा वी पोटेंशियल डिफरेंस है, डेल्टा टी टाइम है, कुछ नहीं बेटा। अब देखो, अब सवाल ये है बेटा ना कि अब आपको एग्जाम के दिन एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू निकालने आएगी या नहीं आएगी? नहीं आएगी तो टाइम लग जाएगा। और मैं भी अभी सिखाया हूँ यहाँ पर, यदि याद रहे द बेस्ट। चल बेटा, तो एप्सिलॉन नॉट यानी कि M power minus one, L power minus three, T power four, A power two E आया था बेटा, ये था किसका, एप्सिलॉन नॉट का था, इंटू एल, बेटा एल से मल्टीप्लाई कर दिया, इंटू पोटेंशियल डिफरेंस एम। अब देखो याद होना चाहिए, अदरवाइज सबका अलग अलग निकालना पड़ेगा। तो M L square T power minus three, A power minus one upon नीचे क्या है बेटा, टाइम टी। देखिए सब कट गए, सभी कट गए। देखिए यहाँ पर एम पावर माइनस वन है बेटा, यहाँ पर एम, एम प्लस है, कट गया। एल पावर माइनस थ्री है बेटा यहाँ पर, और देखो बेटा यहाँ पर एल पर दो और एक यहाँ है तीन, एल कट गया। टी पावर फोर यहाँ पर बेटा, और टी पावर माइनस थ्री यहाँ पर बेटा, और एक टी नीचे से ऊपर गया है, वो भी टी भी कट गया। ए पावर वहाँ देखो बेटा, ए पर टू है, यहाँ पर ए पावर माइनस वन है, एक कटा एक बच गया, आया कितना, ए आया। यानी कि जिसके लिए यह लिखा गया था बेटा epsilon naught L into delta V upon delta T को यदि देखा जाए यह किसके बराबर होगा बेटा, तो यह किसके बराबर हो रहा है, करंट। आंसर क्या आया, current I. Okay fantastic, hmm, check करो, नोट करो जल्दी से, कर लिया बेटा। अगला क्वेश्चन क्या बेटा, क्या है कि time depend, time dependence of a physical quantity is given by the equation. अब ध्यान देना बेटा, यही सा कंसेप्ट है जो मैं कह रहा था कि कहीं मिलने वाले नहीं है। बेटा P equal to P naught exponential minus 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 e power minus T, यानी कि इसको ऐसे लिख सकते हैं P equal to P naught e power minus alpha T square. Yes yes you can write like this. तो अब चाहे ऐसे लिखा जाए बेटा और चाहे ऐसे, दोनों बातें बराबर है। एक्सपोनेंट यहाँ लिखा है, इसका मतलब ई है यहाँ पर ना। चलो अब क्या हुआ, कह रहा है आपसे कि फाइंड दे बेटा, ये अल्फा का डायमेंशन पूछ रहा आपसे। ध्यान दीजिएगा आप, जो बहुत ही ना, ना भूतो ना भविष्यति बेटा, ऐसे ऐसे ज़बरदस्त कंसेप्ट दूंगा ना बेटा आपको कि आप सोचेंगे कि यह मज़ा आ गया। ठीक बेटा, अभी पूरा पढ़िए ना, अभी आप एक ही चैप्टर, अभी यूनिट ऑफ डायमेंशन है बेटा, यूनिट डायमेंशन पूरा फिनिश करिए, अभी दो लेक्चर मैक्सिमम दो लेक्चर में हो जाएगा। ये पहला पार्ट है, अभी ये पार्ट और दूंगा, आप दो लेक्चर पढ़ लीजिए, आप उसके बाद में तब तहलका मचा देंगे। यदि दो क्वेश्चन आएंगे तो दोनों सही होने ही होने हैं। अब वहाँ जैसे रा-, किसी कोई भी स-, कोई भी नंबर बेटा उसका राउंड ऑफ कैसे करते हैं, सिग्निफिकेंट फिगर कैसे निकालते हैं, आ, एरर कैसे निकालते हैं, डायमेंशन कैसे निकालते हैं, पढ़िए। यस आइए देखो बेटा, तो अब ज़रा ध्यान दीजिएगा बेटा, कभी भी ध्यान दीजिएगा बेटा कि जब भी एक्सपोनेंट शब्द आ जाए तो एक्सपोनेंट के आगे जो भी चीज़ लिखी रहेगी बेटा उसका डायमेंशन वो डायमेंशन लेस होता है। यानी एक्स-, एक्सपोनेंट के ऊपर जो भी पावर लगा होगा उसका मान वन होगा, वो डायमेंशन लेस क्वांटिटी होती है। पक्का? यस हाँ। अब ज़रा देखना बेटा, अब यह एक्सपोनेंट है और उससे आगे जो भी कुछ था, यहाँ पे एक्सपोनेंट है ना बेटा, ये जो भी कुछ लिखा हुआ है या ये बराबर वन हो गया, ये डायमेंशन लेस हो गया। और डायमेंशन लेस को हम वन लिख सकते हैं, नो प्रॉब्लम, यानी कि डायमेंशन कोई नहीं होगा। हो गया बेटा। अब देखो क्या था वहाँ पे, minus, minus alpha T square था अंदर ना, यानी कि माइनस अल्फा टी स्क्वायर को हम लिख सकते हैं वन के बराबर लिख सकते हैं, यानी कि डायमेंशन लेस है।
हो गया। अब डायमेंशनलेस कैसे होगा बेटा, ये तो टाइम है, तो डायमेंशनलेस कैसे होगा बेटा, अल्फा बराबर, तो अल्फा बराबर इधर भेज दूँ तो वन बाई टी स्क्वायर लिख सकते हैं ना इसको। हाँ, अब अल्फा, अल्फा कांस्टेंट है बेटा, अब जब अल्फा बराबर क्या हुआ, टी ऊपर चला गया, तो अल्फा बराबर क्या हुआ, टी पर माइनस टू हुआ। और सीधे ऐसे समझो, इसको होना है डायमेंशनलेस, तो जब टी पर माइनस टू है और डायमेंशन लेस करने के लिए अल्फा पर माइनस टू लगा दें तो डायमेंशनलेस नहीं हो गया, plus two minus two cancel हो गया ना। यानी कि अल्फा पर क्या, अल्फा का पावर क्या आना हो, अल्फा का पावर क्या होना चाहिए, अल्फा का डायमेंशन क्या होना चाहिए, जितना टी का है उतना ही माइनस उल्टा होना चाहिए। टी का देखो बेटा, टी का प्लस टू है तो अल्फा का कितना रहे, टी पर माइनस टू रहे, तो इत-, ऐसे क्या फ़ायदा होगा, या माइनस टू या प्लस टू मिल के डायमेंशनलेस। क्यों? क्योंकि डायमेंशनलेस होता है। <laughs> और उसको हमने मैजिकल तरीका बता दिया बेटा, क्या करना, बराबर वन कर देना, यह कोई नियम नहीं है, आप समझा ना। हाँ, लेकिन ऐसा करने से फट आंसर आ जाएगा, और नहीं तो सोचोगे बैठ के कि क्या करें ना। जहाँ डायमेंशनलेस हो, हो रहा है बस वहाँ वन कर दो, वन करके अब और मैथमेटिकल जैसे सॉल्व करते हो वैसे सॉल्व कर दो, एकदम तुरंत फट, फट, फटाफट आंसर ना। अभी ऐसा सोचोगे तो अभी ये जब बहुत ज़्यादा नॉलेज है तब से ऐसे सोचने कि यार डायमेंशनलेस है तो इतना हो जाएगा, नहीं छोड़ दो, ऐसे कर दो, बराबर वन कर दो। अब बराबर वन करो बेटा, सीधा आंसर आएगा, तो ये गलती की चांसेज नहीं रहेगी। कहीं यहाँ सोचने में गलती कर दी तो गड़बड़ हो जाएगा, ऐसे करोगे गलती की चांसेज नहीं। दे बेटा, अब अल्फा बराबर क्या हो गया, टी पावर माइनस टू हो गया आंसर। अल्फा का डायमेंशन पूछा था बेटा, अल्फा का डायमेंशन यहाँ पर जीरो है, अल्फा जीरो है, टी पावर माइनस टू हो गया, that is the answer, fantastic. यानी कि जब कभी भी आपको ना बेटा कोई एक्सपोनेंशियल टर्म दिया होगा तब उसका डायमेंशन आप कैसे बताएंगे, पक्का। चलिए नेक्स्ट देखो बेटा, अब यहाँ पे कह रहा है कि फिजिकल क्वांटिटी है बेटा कोई ना, हाँ, कह रहा है कि कोई फिजिकल क्वांटिटी है डिस्क्राइब बाय, देखो बेटा कोई फिजिकल क्वांटिटी है एक्स और उसको डिस्क्राइब क्या है three C B, three C B square. C को कह रहा है कैपेसिटेंस है और बी को कह रहा है टेस्ला, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड हो गया टेस्ला में है तो। और क्या है कि what is the dimension of X, तो बड़ा कह रहा है कि इस फिजिकल क्वांटिटी का डायमेंशन बताओ क्या होगा। बहुत ही आसान बेटा, चलो देखो एक्स बराबर क्या बेटा थ्री सी बी स्क्वायर, क्या शो कर रहा है, थ्री से कोई मतलब नहीं बेटा, थ्री हटा दो, यानी कि एक्स बराबर सी बी स्क्वायर हो गया। और एक्स बराबर कैपेसिटेंस है ना बेटा, सी कैपेसिटेंस है, कैपेसिटेंस अभी भी हम लोग निकाले कितना आता है, M L power minus two T power four A square आता है। और बी बेटा, बी मैग्नेटिक फील्ड आता है बेटा M T power minus two A power minus one, उसका स्क्वायर है।
ठीक हो गया बेटा। अब दोनों को सॉल्व कर दो, सॉल्व कर दिया, क्या मिलेगा आपको, एम, एम का डायमेंशन यानी dimension of mass is 3, dimension of length is minus two, and that is the fantastic answer हो जाएगा बेटा। ओके बेटा, चलो ये तो आसान सवाल है, आ जाओ अगला नहीं नेक्स्ट। अब देखो क्या कह रहा है बेटा, कह रहा है कि the period of vibration of the plunge of the tuning fork ना बेटा, अरे ट्यूनिंग फोर्क का वाइब्रेशन कह रहा है, क्या है कि the period of the vibration of the plunge of the tuning fork depends on the density of the material. देखो बेटा डेंसिटी है, और फिर क्या है, यंग मॉडुलस वाई पर और लेंथ पर। याद करिए, नोट करिए क्वेश्चन को, बहुत important. The period of vibration of plunge of tuning fork depends on the density, material, Young modulus और लेंथ। क्या है टाइम पीरियड will be. देखो बेटा अब ऐसे क्वेश्चन को कैसे करते हैं सब समझिएगा ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ऐसे क्वेश्चन को हर टाइप का एग्जाम्पल यहाँ पर लिया हो बेटा। देखिए अब टाइम पीरियड बताना बेटा, तो टाइम पीरियड जो जो चीज़ें कहा हुआ हो बस पहले तो पर्सनल ऐसे लिख दो बेटा, ऐसे जो भी टाइम पीरियड बोला है ना, टाइम पीरियड बराबर तो इक्वल कर, पहले प्रोपोर्शनल टू करो, कर दिया। अब उसके बाद में जो जो चीज़ें कहा है, डेंसिटी बोला है, यंग मॉडुलस बोला है, लेंथ बोला है, कर दिया बेटा। अब यहाँ पर क्या को डायमेंशन का ब्रैकेट लगा दो, बड़ा ब्रैकेट लगा दिया। अब उसके बाद में अब मानो कि डेंसिटी का डायमेंशन ए है, दूसरे वाले का नाम दे दो बी डायमेंशन, यानी पावर जो लगाते हो उसको डायमेंशन कहते हो। तो यह ए क्या हो गया, डेंसिटी का डायमेंशन हो गया। यंग मॉडुलस का डायमेंशन बी मान लो ना, और ऐसे लेंथ का डायमेंशन सी मान लो बेटा। क्यों, ये तीन राशियों को बोला है, तीन फिजिकल क्वांटिटी को बोला बेटा। देखो यहाँ पे डायमेंशन को बोला है लेने को, यंग मॉडुलस बोला है और लेंथ बोला है, इसलिए यहाँ तीन ले रहे हो। देखो यहाँ पे तीन ले रहे हो, इसलिए ले रहे हो कि तीन ही दिया हुआ है कि तीन पे ही निकालना है। Rho Y L, density, Young modulus और लेंथ, और सबका डायमेंशन मान लिया ए बी सी, कोई जरूर नहीं A B C, X Y Z भी मान सकते हो कुछ भी, लेकिन ए बी सी रख लो ठीक है। तो बेटा अब अगले बार क्या करते हो, अब देखो बेटा अब इसको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है ना, हाँ इसको कोई लिखने की जरूरत नहीं है कि या इक्वल इक्वल लगाओ फिर के लगाओ कांस्टेंट लगाओ, कंपटीशन में सीधे आंसर मारने का <laughs> ये सब, लेकिन मैं लिख के सिखा दिया हूँ कि मतलब हाँ ऐसे होता है, लेकिन जो जरूरी नहीं है बेटा कि इसको लिखना जाए, एक लाइन लिखने से बचा, बच जाओ तो बहुत अच्छा है। हाँ अब क्लास में एक अच्छा इले-, इलेवेंथ का स्टूडेंट पढ़ रहा हो कोई क्लास फर्स्ट ईयर में और होम एग्जाम है बेटा, वहाँ दिखाना है वो कॉपी, तो ठीक है ऐसे लिख दीजिएगा T equal to K rho power A ना बेटा, ग-, या Y power B L power C, यानी कि डायमेंशन ऑफ ना बेटा, यहाँ पर जो प्रोपोर्शनल है ना हटाओगे तो कांस्टेंट कोई लिख दिया जाता है। और ठीक है अब क्या करो बेटा, आप लिखोगे यहाँ पर कि टेकिंग द ना बेटा, टेकिंग डायमेंशन of both side L H S and L F S, बेटा right L H S and R H S बेटा। अब यहाँ पे देखना, अब इधर लेफ्ट हैंड में टाइम है तो केवल टाइम कराएगा, देखो बेटा एम का जीरो, एल का जीरो, टी पावर वन। अब इधर का देखो बेटा डेंसिटी है ना, अभी जानते हो कितना होता है, एम एल पर माइनस थ्री, और ऊपर ए है बेटा। अब ये यंग मॉडुलस का भी, भी निकाले हो और सी लंबाई है, हो गया। अब इसी को सॉल्व कर बेटा। अब जितने भी ध्यान देना, अब इस पावर को अंदर लाया जाता है, अंदर लाओगे तो यहाँ पर कुछ नहीं, मीन्स वन है, ए हो गया, एल पावर माइनस थ्री है, माइनस थ्री ए हो जाएगा ना, मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब फिर बेटा ऐसे बी को अंदर ला दो, ला दिया, सी को अंदर ला दो, ला दिया बेटा। चलो अब देखो बेटा लेफ्ट हैंड का तो जानते हो इतना है, है टी है बस, टी पर वन है बस, बाकी जीरो जीरो है। अच्छा अब देखो बेटा, अब, अब इसके बाद अगला स्टेप ये होता है कि देख लो कितने यम हैं, एक दो, दो है ना। अब इस पे पावर कितना है बी, इस पर कितना है ए। अब दो, दो एम के बजाय एक एम लिख दो बेटा, और दोनों पर पावर क्या करो, प्लस कर दो ना। हाँ एक जब एलजेब्रा वाला फार्मूला वही, ठीक बेटा, दे दो M into M power A into क्या एम पावर बी है ना बेटा। अब एक, एक पावर लिखना चाहो इस जगह तो पावर क्या होता है, प्लस हो जाते हैं ना, ए प्लस बी, तो ऐसे लिख दिया बेटा। ऐसे अब देखो बेटा, अब ऐसे यल का माइनस थ्री ए यहाँ पर है, माइनस बी यहाँ पर है, सी वहाँ पर है, सबको एक साथ कर दो, कर दिया। और ऐसे ही टाइम देखो, टाइम पर माइनस टू यहाँ है, इधर इसमें टाइम है नहीं, एक ही है, कर दिया। अब देखो बेटा, अब इसके बाद क्या करते हैं, जब सबका यम सब एक पास, एल सब एक पास, टी सब एक पास, सब एक पास कर लिया जाता है, जितने भी रहे और भी रहे तो उनको भी सब एक पास कर लेंगे। अब ऊपर के इक्वेशन को, ये जो, ये जो डायमेंशन है ना बेटा, इधर भी यम है लेफ्ट हैंड में भी, इधर भी यम है। अब देखो बेटा, इधर का जो यम का पावर है वो एम पर जीरो है, और इधर जो एम है बेटा वह ए प्लस बी है, तो बेस बराबर होते हैं तो पावर बराबर होते हैं ना, तो ए प्लस बी बराबर जीरो, वह फार्मूला लगा दो, ए प्लस बी बराबर जीरो, तो ए बराबर माइनस बी हो गया, हो गया बेटा। अब जस्ट ऐसे यल का कंपेयर करो, यल इधर कितना है जीरो है, एल पर इधर कितना बेटा ये है, बेस बराबर तो पावर बराबर, तो minus three A minus three A minus B minus B plus C बराबर कितना जीरो जीरो। सॉल्व कर दो अब इसी को, हो बेटा। अब इसी को सॉल्व कर दीजिए। अब जरा देखना बेटा, देखो बेटा अब माइनस थ्री बी ए यहाँ है ना, और ए का मान यहाँ मिला है माइनस बी, यहाँ पर देखो बेटा ए का मान रखे minus B, minus minus plus हो गया और माइनस बी पहले से था प्लस सी। अब थ्री बी में से एक बी निकाल दो, टू बी प्लस सी बराबर जीरो हो बेटा। अब बी का मान यहाँ से बेटा देखो, और यहाँ से मिला है माइनस टू बी ना बराबर वन मिला है तो बेटा, क्यों तो बेटा यहाँ, यहाँ पर वहाँ टी का माइनस टू बी है और यहाँ टी का वन है, यानी कि बेस बराबर पावर बराबर ना बेटा, तो वन बराबर माइनस टू बी, तो माइनस टू बी बराबर वन, तो बी बराबर minus one by two. B का यहाँ पे मान रखा बेटा, तो सी की वैल्यू आ गई सो मच आ गया बेटा, तो सबका आ गया, ए का भी आ गया, ए का प्लस हाफ, सी का वन, तो बेटा बी का माइनस हाफ। तो बेटा अब वही जो इक्वेशन मेन पहले लिखे थे, पहली लाइन नंबर वन वाला ना, ए लिखे थे, रो, रो पर क्या था ए, यंग मॉडुलस पर बी, पावर डायमेंशन था और लेंथ का सी था बेटा। बस सबकी वैल्यू रख दो बेटा, सबकी वैल्यू टी बराबर क्या बेटा, रो पावर ए का वैल्यू रख दिया बेटा, ये वा-, इसमें यंग मॉडुलस का रख दिया देखो बेटा, और ये लेंथ का रख दिया। वन बाई टू मीन्स जानते बेटा रूट होता है, टी बराबर यस आ गया, that is the fantastic answer. यानी कि जो टाइम पीरियड बोला था बेटा टी, और क्या, क्या आया, T equal to L under root ना क्या rho upon Young modulus. Y कैसे नीचे आ गया क्योंकि माइनस था ना बेटा, इस पर देखो हाफ है, वन बाई टू प्लस है तो ये ऊपर हो गया, one by two means root. Okay चलो बेटा नेक्स्ट क्या कि इस, आ, बेटा suppose year is unit of time, yes बहुत ही टेक्निकल क्वेश्चन। देखो बेटा सपोज ईयर ना एक साल, year is the unit of one, year is the unit of ना बेटा time, one light year is the unit of length, देखो बेटा, and mass of earth is the unit of mass. Okay fantastic. यानी कि यदि एक साल को ना, एक साल को टाइम, अ, टाइम का यूनिट माना जाए और एक प्रकाश वर्ष को बेटा वन लाइट ईयर, एक प्रकाश वर्ष को यूनिट ऑफ लेंथ माना जाए एंड ना बेटा मास ऑफ अर्थ, पृथ्वी के मास को ना बेटा मास ऑफ अर्थ को यूनिट ऑफ मास माना जाए, in this system what will be the value of one newton. तो एक न्यूटन को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे बेटा, तो एक न्यूटन को कैसे रे-, यानी कि इस सिस्टम में, नए सिस्टम में जहाँ पर एक वर्ष टाइम को क्या मानना है, टाइम की यूनिट मानना है एक वर्ष, वन ईयर, दूरी लाइट ईयर में, और मास को पृथ्वी के मास के बराबर मानना है, मास ऑफ अर्थ। एक सिस्टम यदि हो, यदि यह, यह फंडामेंटल मान लिया जाए, इनको फंडामेंटल माना जाए, तो एक न्यूटन कैसे लिखा जाएगा? यस, बहुत आसान बेटा, चलो परेशान होने की जरूरत नहीं। देखो एन वन यू वन बराबर N two U two formula भी, भी पढ़े बेटा, या पहले वाले सिस्टम में एन वन और हमको एन टू बताना है, एन टू बराबर एन वन सो मच, तब बेटा चलो एन टू बराबर एक न्यूटन है ना, यानी पहले वाले में मान उसका वन है, एम एल टी पावर नंबर सन, एक न्यूटन को ना, न्यूटन मीन्स क्या, मतलब न्यूटन मीन्स फोर्स, आप फोर्स का डायमेंशन होता है M L T power minus two, तो एक बार पहले वाले में M one L one T one, और फिर बाद वाले में M two L two T two, हो बेटा। अब थोड़ा सा सिस्टमेटिक लीजिए, M upon M two L one upon L two T one upon T two, systematic लीजिए बेटा, दे दिया। चलिए बहुत आसान, देखो अब हमको एन टू के मान बताना है। पहले क्या था एक किलोग्राम, और अब अर्थ का मास, अर्थ का मास जानते हैं बेटा six into six point zero two into ten power twenty four होता है, तो जीरो टू छोड़ कर दिए, six into ten power twenty four ले लीजिए, ले लिया बेटा। अच्छा अब यहाँ पे देखो दूसरा क्या, अब एल एक मीटर हमारा पहले था न्यूटन, जब न्यूटन था वन न्यूटन, तो हम लोग एक मीटर को, मीटर का यूनिट क्या था एक मीटर, एक मीटर पहले लिए थे, लेकिन अब कह रहा है लेने को कितना लाइट ईयर, वन लाइट ईयर कितना होता है बेटा nine point five into ten power fifteen metre होता है। ओके वैल्यू रख दिया बेटा। और सेकेंड, सेकेंड में बेटा three into ten power five second हो गया एक, एक साल में, वन ईयर में अप्रॉक्स। सॉल्व कर दो बेटा, बस हो गया। देखिए अब लगा कितना कठिन क्वेश्चन है, देखो एन टू बराबर इसी को सॉल्व कर दीजिए, कर दे बेटा, हाँ सॉल्व करिए, कर दे बेटा, सॉल्व करेंगे तो पा जाएंगे आप आंसर ना बेटा। सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा one point five eight into ten power minus one point five eight ten power minus thirty. Yes, एक न्यूटन का तब मान आएगा one point five eight into ten power minus thirty. Okay, किसमें, नए सिस्टम में। ओके नेक्स्ट, चलो बेटा देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्या कह रहा है, कह रहा है कि pressure depends on the distance. Okay बेटा देखिए प्रेशर है या P depend on distance alpha by beta into exponential minus alpha Z upon K into theta. Z क्या बेटा डिस्टेंस है, अल्फा और बीटा क्या है कांस्टेंट है, थीटा क्या है टेम्परेचर है। क्या है कि what is the dimension of beta and और के क्या बेटा बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है। बीटा का डायमेंशन बताना आपको, ध्यान दीजिए बेटा, बीटा कहाँ पर है, ये है बीटा, तो यदि देखो बेटा बहुत ही सिंपल, अब देखो बेटा इधर जानते हो कि ये इतनी वैल्यू, देखो बेटा बहुत ही ना, अब ऐसा कैसे क्वेश्चन बेटा कि देख करके स्टूडेंट ना बेटा एग्जाम हॉल में देख करके छोड़ देगा, कोशिश ही नहीं करेगा सॉल्व करने का। हाँ, 99% बच्चा बेटा छोड़ देगा, लेकिन आप p100physics पे हैं बेटा, यू आर मोस्ट लकी। ठीक है बेटा, ये सारी चीज़ें आपको मिल रही हैं फर्स्ट क्लास। हाँ देख बेटा, तो अब जानते हो कि ये इतना एक्सपोनेंशियल पोर्शन है बेटा, एक्सपोनेंशियल इसका हो जाएगा क्या 1, तो जब पूरा उधर 1 हो गया तो बचा क्या, P equal to alpha by beta. इसका मतलब ये हुआ बेटा कि बीटा बराबर कुछ नहीं, बीटा बराबर क्या हुआ, अल्फा बाई पी। यस, लेकिन सवाल ये है कि हमको अल्फा पता नहीं है, पी तो मालूम है, प्रेशर है, इसका तो निकल जाएगा, अल्फा नहीं पता है, अल्फा का निकालना पड़ेगा। ओके फैंटास्टिक। अब देखो बेटा अल्फा पता चल जाए तो आंसर आ गया। अब अल्फा कैसे पता चलेगा, एक्सपोनेंशियल वाला पोर्शन बताया हूँ बेटा कि उसको बराबर 1 मान लिया जाता है। This is the very very super fast magic. बेटा ये कहीं पर भी एक्सपोनेंट रहे उसको बराबर 1 कर दो, क्यों, क्योंकि अंदर का ये ब्रैकेट है ना बेटा, पूरा का पूरा ये 1 होना है। जब ये 1 हुआ ना बेटा, माइनस माइनस साइन होगा तो उसको हटा दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता बेटा। अल्फा जेड अपान, देखो बेटा, अल्फा जेड अपान के थीटा ना, अल्फा, अल्फा बराबर क्या हुआ, के थीटा उधर गया बेटा, अपान जेड, लिख सकते हो आराम से। अल्फा बराबर क्या हुआ बेटा, के बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है। अब बोल्ट्जमैन कांस्टेंट अभी भी निकाले थे ना बेटा, क्या आया था, एनर्जी अपान, अ, टेम्परेचर आया था, तो M L square T power minus two temperature upon theta, theta ऊपर चला गया बेटा, यहाँ टेम्परेचर को ना थीटा लिखा गया है, चाहो तो यहाँ के लिख सकते हो ना बेटा, तो थीटा लिखा गया फिलहाल, हो गया बेटा। चलो अब इंटू थीटा है तो थीटा वैसे ही रहा, और अपान जेड लंबाई है एल हो गया, काट दो इसको जो कटे उटे काट दे बेटा, क्या पाए M L T power minus two, यानी कि फोर्स के बराबर आया। अल्फा क्या था, फोर्स था। इसका मतलब ये हुआ बेटा कि बीटा बराबर अल्फा बाई पी आया था, और अल्फा बराबर पी अल्फा बाई प्रेशर। अब देखना बीटा बराबर क्या हुआ बेटा, ये अल्फा फोर्स आया ना, एम एल इस टी पावर माइनस टू, और अपान प्रेशर क्या होता है M L power minus one T power minus two, यानी सब कट उठ गया, क्या मिला, दैट इज द आंसर। तो बीटा का डायमेंशन कितना है बेटा, M naught L square T power minus two, this is the fantastic answer. फिर से देखो एक बार, हाँ फिर से देखिए क्वेश्चन के बार।
हाँ बेटा, क्या पढ़ रहे हैं? P100physics। हाँ बेटा, तो बेटा चैनल को सब्सक्राइब किए होंगे, पक्का किए होंगे? हाँ, बिना सब्सक्राइब किए देखना मना है भाई, किए हैं ना? हाँ, और कितने लोगों से करवाए हैं? बस वैसे ही है, ले किए हैं केवल नहीं बेटा, कम से कम 10 लोगों से सब्सक्राइब करवाइए। अपने जो भी फ्रेंड सर्कल वगैरह है उनसे भाई भी नया चैनल बेटा अभी शुरू किया हूँ, तब तो ऐसे मिलेगी ना झमाझम। हाँ, पूरा नंबर उठाओ, हाँ, 720 में 720 मारो बेटा। फिजिक्स में 100%, 100% आना फिक्स है बेटा नीट में। फिर फिजिक्स में आपकी ये भी क्वेश्चन कैसी गलत नहीं होगा, बस हाँ ये है कि रेगुलर पढ़ेंगे तब पूरा चैप्टर पूरा पढ़ डालिए। हाँ बेटा, कुछ आएगा अभी इससे टफ कोई क्वेश्चन आ सकता है? हाँ, इससे टफ कोई क्वेश्चन की संभावना है? देखा है कभी आपके कहीं पर भी इस तरह का क्वेश्चन बेटा? नहीं ना, सब आसान से आसान और टफ से टफ बेटा। इतना प्रैक्टिस करा देंगे आपको कि कोई, कोई भी क्वेश्चन ना भी टफ दिया जाएगा आपको कुछ लगेगा नहीं। और ऐसे ही पूरी फिजिक्स, ये चैप्टर है ना बेटा, ऐसे ही पूरी फिजिक्स सीरीज चल रही है ना, पूरा पूरी फिजिक्स आ रही है बेटा P100physics पर। तो अपने सब ना बेटा, तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करिए, प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करिए चैनल। और कम से कम आपका काम बेटा कि कम से कम 10 स्टूडेंट अपने फास्ट फ्रेंड जो भी हों फ्रेंड सर्कल में, उनसे ज़रूर करवाइए बेटा। क्लियर? आप चाहे लड़के हो बेटा देख रहे हो, चाहे लड़कियां हो देख रहे हो बेटा, प्यारी हमारी, अ, स्टूडेंट्स, तो बेटा ज़रूर अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर करवाइए, क्योंकि नया चैनल बेटा अभी हमको थोड़ा प्रमोट करना है, इसको थोड़ा आगे बढ़ाना है ना बेटा। हाँ, पढ़ाई तो खुद जम के चली रही बेटा, लेकिन लोग जानेंगे तब तो। हाँ बेटा, क्लियर? नोट करें बेटा सब कुछ, आ जाओ नेक्स्ट। चलो देखो बेटा, अब यहाँ पे क्या रहा बेटा, देखो ये तो आसान क्वेश्चन में आता है, लेकिन यह है कि करने का प्रोसेस सीख लो। यहाँ पर क्या बेटा कि एनर्जी, वेलोसिटी और टाइम, ध्यान दीजिएगा, एनर्जी, वेलोसिटी और टाइम तीन चीज़ें ले रहा है, एनर्जी, वेलोसिटी और टाइम। क्या है कि लेट टेकन फंडामेंटल, यस बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बेटा, let taken fundamental, find the dimensional formula for the surface tension. तो सरफेस टेंशन का डायमेंशनल फार्मूला बताओ, ध्यान देना बेटा, बस बहुत आसान। सब जो जिसके विषय में पूछ रहा है बस उसको लेफ्ट हैंड लिखो, प्रोपोर्शनल का निशान लगाओ बेटा, और उसके बाद तीनों क्वांटिटी जो दिया हुआ हो तीनों को ब्रैकेट में बंद करो। पहला ब्रैकेट एनर्जी, दूसरा है वेलोसिटी, तीसरा है टाइम, बंद कर दिया। सबका ए बी सी फार्मूला लगा दो बेटा, सब डायमेंशन मान लो, इनका इसका ए है, इसका बी है, इसका सी है।
कर दो बेटा, बस अगली लाइन ना बेटा, सीधे यहाँ से प्रोपोर्शनल को बराबर करो और लेफ्ट हैंड का डायमेंशन ले लो, M L T power minus two. जानते बेटा कि सरफेस टेंशन का क्या होता है, M T power minus two, L होता नहीं उसमें, एल जीरो हो गया, लेकिन कंपेयर करना है ना, इसलिए एल दिखाना है यहाँ। अब एनर्जी जानते बेटा, M L T power minus two, velocity L T power minus one, time T, और सबका ए बी सी उनका डायमेंशन है, ए बी सी को अंदर ला दो, ला दो सबका, ला दिया, ला दिया बेटा। और लाने के बाद सबको क्या करो, सभी एम एक पास, सभी एल एक पास, सब टी एक पास कर दो, करो बेटा, कर दिया ना। और सब लेफ्ट हैंड से कंपेयर करो, इधर का एम ए है, इधर का एम कुछ वन है, ए बराबर वन, पहला आंसर वैसे ही आ गया, आ गया। चलो अब इधर देखना, L two A plus B है, इधर एल जीरो है, टू ए प्लस बी बराबर जीरो, तो टू ए बराबर माइनस बी, तो बी बराबर माइनस टू, बी बराबर माइनस टू आ गया बेटा, हो गया। चलो अब इधर आ जाओ, अब देखना बेटा टी, टी बराबर minus two A minus two B plus C है बेटा, सबकी वैल्यू पुट कर दो इसमें, हाँ पुट करो, सॉल्व कर दो। सी की वैल्यू क्या पा गए, माइनस टू पा गए बेटा, ओके बस। अब मेन इक्वेशन जो नंबर एक है बेटा, सरफेस टेंशन प्रोपोर्शनल टू, इसमें अब ए बी सी का मान रख दो बेटा, ए बी सी का मान रख दो बेटा, रख दिया, ए ऊपर रह जाएगा और देखो बेटा ये भी माइनस में, ये भी माइनस में, नीचे आ जाएंगे दोनों। Okay, that is the fantastic answer, और the best question. Next, चलो बेटा बहुत डेंजरस क्वेश्चन है सब, देखो क्या है कि position of a body at a time T given by X T equal to so much ना बेटा, ध्यान देना, फिर आ गया वही एक्सपोनेंट ना, सो मच। क्या है कि ये का मान जीरो से बड़ा है, what is the dimension of V and A, बेटा इसका और इसका डायमेंशन पूछ रहा है, बहुत ही आसान है कि नहीं। चलो बेटा देखो एक्स बराबर क्या रहा बेटा, ब्रैकेट यदि हटा दे अंदर चला जाएगा, तो ऐसे ले सकते हो कि नहीं ले सकते हो, हाँ ले सकते हो आराम से, ठीक है ले सकते हो ना बेटा। चलो अब जरा ध्यान देना बेटा, इसका मतलब ये हुआ कि जो इस एक्स का डायमेंशन है वो इसके बराबर है और इतने का डायमेंशन इसके बराबर है। डायमेंशन का नियम क्या बेटा कि सेम डायमेंशन की चीज़ें आपस में जोड़ी और घटाई जा सकती हैं, ठीक बेटा। तो सेम डायमेंशन की चीज़ें आपस में जोड़ी और घटाई जा सकती है बेटा, यानी कि यह बराबर यह होगा, होगा बेटा, क्लियर। और हाँ और क्या बेटा, ना आ जाओ। अब देखना, यह जानते हो बेटा कि यह ऊपर ये वन होगा तो एटी, ये पूरा वन होता है ना, तो एटी का मान क्या हो गया वन, तो ये बराबर क्या हो गया बेटा वन अपॉन टी, ये बराबर वन बाई टी हो गया। अच्छा अब देखना बेटा, यह एक्स बराबर किसके है, वी नॉट बाई ए के, एक्स बराबर वी नॉट बाई ए के, तो वी नॉट बराबर किसके बेटा, एक्स इंटू ए, तो वी नॉट बराबर कितना बेटा, एक्स, एक्स क्या है लंबाई, ए क्या है बेटा, टी पावर माइनस वन, वहाँ से वी नॉट किया गया कितना, L T power minus one. Okay clear, clear होगा बेटा। फिर से देखो एक बार, हाँ फिर से देखिए, समझिए, ये पूरा वन है, है ना बेटा। यदि ब्रैकेट अंदर ला देते हो बेटा तो वी नॉट बाई ए, और इसमें भी वी नॉट बाई ए हो जाएगा e power minus A by two. अब जानते हो बेटा कि ये क्या है, या, या इस-, इसका ये एक्सपोनेंट है ना, इसका होता है वन, यानी कि V naught by A E to power A T, और इसका पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा वन। यानी कि ए पर कोई भी संख्या रखी जाए तो समान वन होगा, यानी कि ए टी बेटा यहाँ कुछ भी रहे या एक के बराबर होगा, इक्वल टू वन होगा ना बेटा, ये इक्वल टू वन होगा। पावर हमेशा ई का वन होता है, तो ए टी बराबर वन है, यहाँ से आपको ए की वैल्यू मिल जाएगी। और बेटा और यह और इसके बराबर होगा दोनों, क्यों, तभी दो, यदि कहीं पर भी दो फिजिकल क्वांटिटी आपस में सम की जा रही है, इसका मतलब दोनों बराबर है। जैसे मीटर में किलोग्राम में जोड़ोगे ना, तो यदि सम किया है मीटर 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 ही मीटर में जुड़ेगा ना बेटा, किलोग्राम किलोग्राम में ही जुड़ेगा ना। तो बेटा तो जब कहीं पर भी दो दो, अब जैसे मी-, मीटर में से किलोग्राम माइनस तो होगा नहीं, तो जब दो फिजिकल क्वांटिटी माइनस की गई हो, इसका मतलब कि दोनों बराबर है, बराबर के हैं तभी की गई होंगी। ओके, तो अभी इसमें दोनों में से दोनों नहीं लेना, एक ले लीजिए। अब ये इतना ले लिया, तो ये दोनों एक ही चीज़ें हैं, बराबर है, एक ले लिया, V naught by A, V naught by A बराबर एक्स। ओके बेटा, yes this is the concept. Next, okay very dangerous. चलो तो eta equal to so much ना बेटा, eta equal to A upon B log B X plus C. क्या है कि eta coefficient of viscosity X distance, what is the, what is the dimension of A B and C. तो ए बी और सी का डायमेंशन बताओ। देखो बेटा लॉग है ना, अब ध्यान देना, जब लॉग रहेगा तो क्या करोगे, जब भी कभी लॉग रहे बेटा, log B X plus C, ध्यान देना बेटा, जब भी कभी भी लॉग रहे तो log B X plus C का मान क्या हो जाएगा, वन। देखो बेटा ये वाला हिस्सा ना, ये, ये इतना डायमेंशन लेस है, तो जब डायमेंशन लेस है तो कभी होगा जब बी एक्स बराबर सी होगा ना बेटा, B X, B X, B A दो बेटा, ये तभी होगा जब इतने का डायमेंशन इसके बराबर होगा, यानी क्या बी एक्स प्लस सी बराबर वन, यानी कि बी एक्स बराबर क्या होगा बेटा, सी होगा।
आप समझा बेटा? अब देखना, तो बी एक्स बराबर क्या लिख सकते हैं बेटा, दोनों प्लस है ना, बी एक्स बराबर सी, दो बेटा दो चीज़ें प्लस की जा रही हैं, तो जब दो चीज़ें प्लस की जा रही है बेटा तो दोनों आपस में बराबर होंगी, अवश्य बराबर होंगी। आ, सी बराबर वी वन और बी एक्स बराबर वी वन, तो बी एक्स बराबर दो बेटा बी एक्स बराबर वन तो बी बराबर वन बाई एक्स। और बेटा एक चीज़ और कि इसको होना है डायमेंशनलेस, बेटा ये डायमेंशनलेस होना ना या, तो यह भी डायमेंशनलेस और यह भी डायमेंशनलेस, तो सी चूंकि अकेले है आई डायमेंशनलेस, यानी कि सी का मान कितना होगा बेटा, सो मच। बात समझे ये बेटा बी एक्स ध्यान दीजिएगा, बी एक्स प्लस सी बराबर डायमेंशनलेस, यानी कि यह भी डायमेंशनलेस और यह भी डायमेंशनलेस, तो सी के साथ कुछ है नहीं तो, तो सीधे लिख दिया डायमेंशनलेस, और बी एक्स भी डायमेंशनलेस, इसलिए बी एक्स बराबर लिखेंगे वन। क्यों? क्योंकि शुरू में बताया हूँ मैजिक कि जब भी डायमेंशनलेस है तो बराबर वन कर देना, तो बराबर वन कर दिया बेटा, बी बराबर वन बाई एक्स, बी बराबर one by x, one by x means one by L means L power minus one, तो सी का भी डायमेंशन बी का भी डायमेंशन आ गया बेटा, आ गया बेटा। और ईटा का डायमेंशन सो मच, तो ईटा के बराबर बेटा लेफ्ट हैंड में ईटा दिया है ना, तो ईटा का डायमेंशन जानते बेटा होता है क्या, M L power minus one T power minus one equal to कितना बेटा, ए बाई वन। तो ए बराबर कितना हो जाए बेटा, बी से मल्टीप्लाई कर दो यहाँ पर, क्या बेटा, और बी का डायमेंशन अभी अभी ऊपर निकाला आपने, बी का डायमेंशन है क्या मिला हुआ है, एल पावर माइनस वन है, और हम आपको बताना है ए का, तो ईटा में एल पावर माइनस वन से मल्टीप्लाई करो बेटा, that is the answer. Multiply करो बेटा, L power minus one, L power minus one पहले से था, एल पावर माइनस टू हो जाएगा। ओके, हाँ देख लो एक बार ठीक से बेटा, चलो ऊपर से दिखाएं, चलो बेटा देखो क्या करोगे क्वेश्चन एक बार फिर से देखो, हाँ समझिए ठीक से तो बेटा। ईटा कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी है इधर, कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी बेटा लेफ्ट हैंड में हो गया। चलो बेटा नेक्स्ट, चलो बेटा अब है देखिए अब इस टाइप का y equal to A sine two pi by lambda C T minus X ना बेटा, तो कह रहा है कि ए और सी का डायमेंशन बताना बेटा, ए और सी देखो यहाँ है अंदर हो गया। देखो बेटा अब ध्यान दीजिएगा, जानते बेटा कि साइन या कास की जो, जो उसका आर्ग्यूमेंट होता है, यानी कि साइन और कास के आगे जस्ट बगल वाला जो हिस्सा एंगल का होता है ना, ये एंगल की जगह है ना बेटा, आप, आप क्या लिखते हो, लिखते हो बेटा साइन थीटा, तो साइन का आर्ग्यूमेंट इसको बोलते हैं, ये क्या है, थीटा है ना, और थीटा का डायमेंशनलेस होता है ना, ये जगह डायमेंशनलेस है, यानी कि साइन के आगे का पूरा हिस्सा ये डायमेंशनलेस होना बेटा, पक्का होना है। चलो बेटा जब उसे डायमेंशनलेस होना है तो यह ध्यान देना बेटा, two pi by lambda dimensionless होगा नहीं, तो इनको होना है सी टी और एक्स डायमेंशनलेस होने हैं। और कब होगा ऐसा, जब सी टी माइनस एक्स यानी कि सी टी बराबर वन हो और एक्स बराबर भी डायमेंशनलेस हो। होगा बेटा। अब जरा देखना सी टी माइनस एक्स बराबर क्या होगा बेटा, वन इंटू लेमडा, क्यों लेमडा है ना बेटा यहाँ पे, तो अब देखो बेटा ऐसे C T minus X equal to one हुआ ना बेटा, और यहाँ पर लेमडा भी है, two pi by lambda, two pi छोड़ दो बेटा, टू पाई बाई लेमडा भी है यहाँ पे, ऐसे है ना। तो देखो बेटा C T minus X equal lambda cross multiply किया, यहाँ लेमडा हो गया, तो C T minus X equal to क्या हुआ बेटा, लेमडा हुआ, सी टी बराबर लेमडा दे बेटा, क्योंकि ये दोनों आपस में बराबर है, आ, ये सी टी अकेले लेमडा के बराबर है और एक्स भी लेमडा के बराबर है, तो सी टी बराबर लेमडा और एक्स बराबर लेमडा ले सकते हैं आराम से बेटा। अब देखो यहाँ पे हो गया बेटा, अब सी टी इक्वल टू एक्स, तो हम क्या लिख सकते हैं बेटा, और यह एक्स बराबर है लेमडा, तो क्या लिख सकते हैं, सी बराबर लेमडा बाई टी, और लेमडा क्या है, लेमडा बेटा लेंथ है, तो L T power minus one हो गया, हो बेटा। अब बेटा और ए बेटा इधर ए है, और जानते बेटा कि ये पूरा का पूरा टर्म वन है और ये ए है, तो ए बराबर सीधे वाई हो गया, तो डायमेंशन ऑफ ए बराबर क्या हो बेटा, डायमेंशन ऑफ वाई हो गया। ओके, हम्म, समझिए ठीक से हो बेटा। तो एक्स क्या भी डायमेंशन निकल गया बेटा, एक्स का डायमेंशन कितना है बेटा, एक्स तो लेंथ है ये है, तो हम लोग को जी सब बताना आ गया, सी का आ गया बेटा L T power minus one और ए का वाई मीन्स लेंथ। चलो बेटा अगला क्वेश्चन नेक्स्ट।
चलो बेटा, क्या है कि लेंथ ऑफ द सिलेंडर, हाँ बेटा अब देखिए अब यह मेजरमेंट पर है नहीं बेटा, क्या है कि the length of the cylinder is measured with ना अ मीटर, नहीं बेटा a metre rod having a least count, बेटा लीस्ट काउंट है जिस रॉड से मेजर किया जा रहा है उसका लीस्ट काउंट बेटा 0.1 ना, its diameter measured with the vernier calipers which, which having the least count 0.01। Length of the cylinder is 5 metre and length, uh, radius of the ना बेटा रेडियस इज 2.0 मीटर सेंटीमीटर। तो क्या है कि what may be the percentage error in the determination in the volume. Yes, चलो बेटा क्वेश्चन पहले नोट करिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बेटा, नोट करिए पहले क्वेश्चन। हो बेटा क्या पढ़ रहा है, 300 physics में S T Pandey S T P sir बेटा ना, मजा आ गया। तो ये है पढ़ाई बेटा, एक लेवल होनी चाहिए आपकी पढ़ाई का ना, तैयारी की एक लेवल होती है बेटा। और उस जैसे होता ना कि वाटर, वाटर की बॉइलिंग बेटा हमेशा 100 डिग्री सेल्सियस पर होती है, यानी कि एक, एक मतलब उसका मेजरमेंट है, एक पैमाना उसका है, एक फिक्स लेवल उसकी है। तो नीट और आईआईटी है ना बेटा, निकलता है एक लेवल के ऊपर। और जब वो तैयारी आपकी हो जाती है ना तो बस आंख बंद करके निकल जाता है कंपटीशन। यानी कि अब जो क्वेश्चन आएगा टेक्निकल कुछ पूछा गलत ना होने पाए, बाकी आसान आसान तो अभी देखें सब डायमेंशन वगैरह ना बेटा। अब ऐसे ही सब जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं सब एक बार सब दो दो, हर टाइप का दो दो क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए, हर टाइप का दो दो क्वेश्चन कर लीजिए। अब देखिए साइन वाला भी पता चल गया, लाग वाला पता चल गया, एक्सपोनेंशियल वाला पता चल गया ना, कहीं मिलेगा, कहीं किए हैं अभी तक ना बेटा, किए हैं तो बहुत अच्छा, नहीं किए हैं तो फिर कर लिया, क्या दिक्कत है यार, मजा आ गया फर्स्ट क्लास। हाँ नहीं किए तो किए हैं तो द बेस्ट, नहीं किए बेटा तो फिर हाँ सब p100physics पर इसलिए मैं दे रहा हूँ बेटा सब कुछ ना बेटा, ना भूतो ना भविष्यत। ओके, हमको द बेस्ट लेना है इंडिया का बेटा। चलो यार क्वेश्चन को नोट करिए फटाफट, क्योंकि न्यूमेरिकल वैल्यूज है ना बेटा, नोट कर लिया बेटा। बेटा लेंथ में मेजरमेंट में कितना एरर है बेटा, लीस्ट काउंट कितना है 0.1, और वर्नियर का रेडियस जिससे मी-, मेजर किया गया उसमें कितना बेटा लीस्ट काउंट 0.01। हाँ अरे बात तो और ध्यान देना बेटा कि एक्सपेरिमेंटल स्किल का चैप्टर मैंने जब बहुत ज़बरदस्त पढ़ाया हुआ है बेटा, 2-3 वीडियो शायद है, 2 वीडियो है, 3 वीडियो है एक्सपेरिमेंटल स्किल में। तो ये सारा मेजरमेंट वगैरह वहाँ पर भी है ना, एक्सपेरिमेंटल स्किल वाले में भी है ना बेटा, वर्नियर स्क्रू गेज वगैरह सारे क्वेश्चंस तो ऑलरेडी मैं वहाँ पे दे दिया हूँ, इसलिए जो क्वेश्चन वहाँ दे दिया हूँ एक्सपेरिमेंटल स्किल में वो यहाँ नहीं ले रहा हूँ बेटा बात ध्यान दीजिएगा बेटा, जैसे कि स्कूल देख रहे हैं, स्क्रू गेज का क्वेश्चन नहीं है, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी एक्सपेरिमेंटल स्किल में दिया हूँ, तो वहाँ पर दिया हूँ, एक्सपेरिमेंटल प्लेलिस्ट बना हुआ बेटा, एक्सपेरिमेंटल स्किल वाले पे जाइए और वहाँ पर देखिए दो वीडियो या तीन वीडियो होंगे, तो वहाँ पर वर्नियर कैलिपर्स वगैरह के विषय में बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही, बहुत ही टॉप टॉप क्वेश्चन सब करवाया बेटा। लिस्ट काउंट वगैरह क्या होता है, डायग्राम बना करके बड़ी मेहनत किया हूँ, बहुत अच्छा तरह से सब साल में वहाँ पर। तो फिर वही चीज़ें हम दोबारा देने की जरूरत नहीं है ना बेटा, प्लेलिस्ट में है। और बेटा नोट कर लिया, चलिए देखिएगा तो बेटा, जानते हो बेटा कि वॉल्यूम बराबर होता है length into cross section area, यानी कि वॉल्यूम बराबर होगा बेटा L into pi R square. समझिएगा कैसे है बेटा ना, देख बेटा अब वॉल्यूम बेटा, volume change in the volume delta V upon V into hundred कर बेटा। अब इसको बोलते हैं परसेंटेज चेंज। और याद रहे हमेशा बेटा कि यहाँ पर अभी मैं अगले वाले क्वेश्चन में पूरा डिटेल बता रहा हूँ ना बेटा। देखो अब यहाँ पर डेल्टा एल, बेटा अभी ये देखिएगा डेल्टा एल, एल का delta L by L into hundred, ये बोलते हैं percentage change in the length, plus देखो बेटा पावर हमेशा बगल में आ जाता है तो प्लस टू ना बेटा, और ये है रेडियस में परसेंटेज चेंज। अब देखो बेटा जो लिस्ट काउंट होता है, जो लिस्ट काउंट उससे ज़्यादा, उससे ज़्यादा एरर नहीं हो सकता है, यानी मैक्सिमम एरर उतना ही होता है जितना लिस्ट काउंट हो सकता है। तो बेटा यानी कि जो लंबाई की मेजरमेंट किया गया है उसका लिस्ट काउंट जीरो पॉइंट वन दिया हुआ था, तो, तो लिस्ट काउंट बेटा डेल्टा एल कितना हो सकता है error, delta L zero point one least count के बराबर, और अपन एल कितना था फाइव सेंटीमीटर, और हंड्रेड से मल्टीप्लीकेशन किए बेटा, दो फार्मूले में है। अरे बर्नियर वाले में कितना हो सकता था zero point zero one into hundred upon two centimetre होते बेटा। इसको सॉल्व कर दोगे बेटा ना, सॉल्व कर दो, ऊपर कितना आ जाए टेन और नीचे है फाइव, टेन और फाइव दो परसेंट आ गया, और यहाँ पर करोगे ना बेटा तो दो से दो कट गया, सौ से मल्टीप्लाई करोगे वन आ गया, आंसर आ गया थ्री परसेंट। देखे देखिए कितना घुमा के दिया है क्वेश्चन, और सॉल्व देखिए कितना आसानी से, ठीक बेटा। और देखिए लिस्ट काउंट दे दिया, नाम दे दिया वहाँ लिस्ट काउंट, बस कितने लोग देख करके छोड़ देंगे लिस्ट काउंट, वो समझेंगे स्क्रू गेज का सवाल है। कंसेप्ट नहीं पता, क्या कंसेप्ट यहाँ पर कि लिस्ट काउंट के बराबर ही मैक्सिमम एरर हो सकता है। नेक्स्ट क्या बेटा कि two rod are the joint together to individual length. दे बेटा दो रॉड है, एक इतनी लंबाई का है, एक इतनी लंबाई का है। कह रहा है कि the least count measuring instrument, देखो बेटा जो उनके मेजर करने वाला इंस्ट्रूमेंट है उनका जो लंबाई नापा है उसका लिस्ट काउंट है zero point zero one centimetre. कहा कि what is the final length, इसे फाइनल लंबाई कैसे लिखोगे, यह बहुत आसान देखो बेटा, एल बराबर L one plus L two करोगे ना तो पहले की लंबाई और प्लस उसमें मेजरमेंट की संभावना, जो इधर की संभावना बेटा इधर ना प्लस माइनस घट भी सकता है बढ़ भी सकता है, क्योंकि ऐसे दिया हुआ। अब देखो दूसरी लंबाई प्लस एरर। अब कितना हो गया, जोड़ दो दोनों का, लंबाई दोनों जोड़ दिया बेटा। आ एरर हमेशा ध्यान रहे कि जुड़ते हैं, एरर हमेशा जुड़ता है, हमेशा प्लस होता है ना बेटा। डिवीजन होगा तब भी प्लस, मल्टीप्लिकेशन होगा तब भी प्लस, सब्ट्रैक्शन होगा तब भी प्लस, और एडिशन होगा तब भी प्लस, तो हमेशा प्लस। अभी आगे मैं लूँगा क्वेश्चन बेटा, अभी और कुछ पार्ट इसमें है, अभी मैं आगे बहुत ज़बरदस्त बताऊँगा आपको। p100physics चैनल बेटा अच्छी तरह से पढ़िए, ज़बरदस्त तरीके से पढ़िए, और ऐसा कोई लाइन नहीं होगी कि जो ना बेटा जो जिस पे न्यूमेरिकल बने और आपका क-, तैयार ना हुआ हो बेटा। बस सीधे जोड़ दीजिए बेटा, तो जीरो सीधे जोड़ दिया, zero zero point one, yes so much that is answer हो गया बेटा। बहुत ही आसान सवाल हो गया बेटा। हमेशा हमेशा जो एरर होता है बेटा वो प्लस होता है। चलो बेटा, चलो बेटा, अब देखो ना यहाँ पे अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एफ इक्वल टू बेटा के फोर्स है, क्या कि A root X plus B T square, क्या कि डायमेंशन ए अपान बी का डायमेंशन बताओ ना बेटा, और ए एफ क्या है, फोर्स है। चलो बेटा जानते हो नहीं, ऐसे बेटा ए बाई बी का dimension, determine the dimension of A by B, dimension of no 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 दो बेटा dimension of A by B दिया है, इतना दिया है बेटा, देखो यहाँ आपको एन की वैल्यू पूछ रहा है, बहुत ही फैंटास्टिक क्वेश्चन हो बेटा, एन की वैल्यू पूछ रहा है आपसे, कह रहा है कि what is the value of N. चलो बेटा देखना बेटा, देखो बेटा अब यहाँ पर fundamental point A root X है और यहाँ पर बी टी स्क्वायर है, दोनों जोड़े जा रहे हैं ना, इसका मतलब कि यह बराबर ये होगा तभी जुड़े हुए हैं। देखना एफ बराबर ए रूट एक्स और यह बराबर B by T, B T square हुआ ना बेटा। देखना देखो यह प्लस है बीच में ना बेटा, तो जो क्वांटिटी हो वह इसके बराबर होगी और यह भी इसके बराबर होगी, और ये दोनों आपस में बराबर होंगे तभी जुड़ी है। बस यही मैजिक है सब। देखिए बेटा एफ बराबर इतना सो मच। अब लेफ्ट हैंड में दोनों एफ एफ है, डिवाइड कर दो, A root X so much कर दिया बेटा डिवाइड। अब ये एफ से एफ कैंसिल हुआ, ये वन हो गया और सो मच। अब देखो बेटा ए बाई बी बराबर, ए बाई बी बराबर की वैल्यू निकाल दो बेटा, यहाँ से ए बाई बी बराबर ये टी ऊपर स्क्वायर ऊपर जाएगा, रूट एक्स नीचे आ जाएगा, टी स्क्वायर टाइम है बेटा, T square by root X आ गया। अब ए बाई बी बराबर, अच्छा और ए बाई बी का डायमेंशन ना बेटा दिया हुआ है, नहीं इसका ये देखो बेटा इसका पर डायमेंशन निकाल लिया जाए टी स्क्वायर का, टी स्क्वायर बराबर क्या होगा, टी स्क्वायर बराबर टी स्क्वायर ही हुआ, और एल है, एल पर हाफ है, ऊपर जाके माइनस हाफ बन गया, हो गया।
क्लियर बेटा? अब किससे बराबर है? ए बाई बी। तो बेटा ए बाई बी डायमेंशन इसका क्या बना? मास इसमें है नहीं, एम पावर जीरो, यानी कि डायमेंशन, मास का डायमेंशन जीरो, लेंथ का dimension minus one by two और टी का डायमेंशन टी स्क्वायर बन गया बेटा। और आपको दिया क्या है? ए बाई बी का पेपर में दिया है M power zero, L power one by N, T power two, यानी कि जहाँ एन है वहाँ क्या मिला? टू। जहाँ दे बेटा, जहाँ टी स्क्वायर है वहाँ टी स्क्वायर है, जहाँ एम है वहाँ एम है, जहाँ एल है वहाँ एल है, जहाँ one by minus minus one by two है वहाँ माइनस वन बाई एन है, यानी एन बराबर टू। That is answer. हाँ एक बार फिर से देखो बेटा ठीक से क्वेश्चन को फिर से देख लो एक बार। कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए बेटा, क्या हम लिखें कैसे, हो गया। नेक्स्ट चलो बेटा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। क्या है कि measurement of the physical quantity is, देखो बेटा कहीं पर कोई ये फिजिकल रॉड है कोई है उसको नापा जा रहा है, किसी चीज़ को नापा जा रहा है। एक बार आता है वन पॉइंट फाइव वन, एक बार आता है one point five three, one बार आता है वन पॉइंट फाइव थ्री, फिर आता है one point five to one, फिर आता है वन पॉइंट फाइव सेवन। और सपोज करो कि सभी हैं किसमें, सब सेंटीमीटर में। सपोज कोई भी यूनिट सेंटीमीटर मीटर जो भी दिया रहेगा वो ले लेंगे। अब आपसे कह रहा है कि फाइंड द वैल्यू ऑफ, देखो बेटा अब समझिएगा यहाँ पर सारी चीज़ें डिटेल में। फाइंड द वैल्यू ऑफ क्या, absolute error, average absolute error, relative error, percentage error. Okay, ये सब क्या होते हैं। अब यह क्वेश्चन मैं इसलिए फ्रेम किया हूँ, दिया हूँ कि जहाँ पर मैं आपको छोटी छोटी बातें बताऊँ। चलो बेटा हो गया, आप जा देखिएगा। सबसे पहला काम कि देखो बेटा एब्सोल्यूट एरर होता क्या है। एब्सोल्यूट एरर क्या होता है बेटा, जैसे मान लीजिए कि यह कोई एक पेन है, या आप इसका मेजरमेंट ले रहे हैं, तो मान लीजिए कि आपने पाँच बार इसका मेजरमेंट लिया या तीन बार लिया, दो बार लिया, तो मान लीजिए फाइव टाइम्स आपने मेजरमेंट लिया इसका, तो फाइव रीडिंग आई ना, तो फाइव रीडिंग एक बार लिया तो मान लीजिए कि दो दशमलव एक सेंटीमीटर आया, फिर दो दशमलव दो सेंटीमीटर आया, फिर कभी दो दस सेंटीमीटर आया, ऐसे ऐसे ले लिया। अच्छा, सबका सम कर दीजिए, जो भी आया कर दिया बेटा। अब उसका मीन ले लीजिए, ले लिया, तो जो मीन आपने लिया तो वो आया मीन प्रैक्टिकल ऑब्जर्वेशन, यानी कि मीन प्रैक्टिकल आया, यानी कि जो प्रैक्टिकली आपको मिला वो आया। और सब, सब अलग-अलग कितने थे, अब क्या करिए कि जो मीन आया है उसको सब में से माइनस कर दीजिए, सभी में से माइनस कर दीजिए। माइनस करने के बाद, सभी में से माइनस करने के बाद, सब में से माइनस करने के बाद जो आएगा वही कहलाता है एब्सोल्यूट, क्या, एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट एरर। इसका माड ले लीजिए, माइनस रहे तभी प्लस, प्लस रहे तभी प्लस, माड उसका। यानी अब आइए मैं सॉल्व करके दिखाता हूँ बेटा। मीन वैल्यू, मीन ऑब्जर्वेशन, जब आपने रीडिंग लिया वो कितना कितना है, पहला है इतना 1.51, दूसरा कितना बेटा 1.53, तीसरा है 1.53, चौथा है 1.52 और फिर है 1.54, फाइव, फाइव है ना सर, फाइव से डिवीजन कर दिया बेटा। मीन लीजिए, मीन आया बेटा, देखो मीन आ गया कितना, this is the mean, average, average length आ गया, आ गया, ये प्रैक्टिकल वैल्यू है, है ना बेटा, प्रैक्टिकल मीन वैल्यू, देखो बेटा प्रैक्टिकल मीन वैल्यू। और ऑब्जर्वेशन पहला बता रहा था कि 1.51 है और हमारा एवरेज आया 1.53, तो जो पहला रीडिंग है बेटा आया हुआ उसमें से एवरेज माइनस कर दो और उसका माड ले लो। तो इसमें से इसको माइनस कर दो तभी कोई फर्क नहीं पड़ता, इसमें से इसको कर दो तभी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्यों, क्योंकि माड लगा हुआ है। देखना बेटा पहले वाले में से अपना जो देखना ये मीन है, ये एल नॉट है बेटा, मीन है, हाँ, एल बार है बेटा, मीन, मीन लेंथ प्रैक्टिकल ना, प्रैक्टिकली जो प्रैक्टिकली आप मिला हुआ है, प्रैक्टिकली ऑब्टेन्ड ये, ठीक। और ये ऑब्जर्वेशन पहला ऑब्जर्वेशन था, पहले में से जो भी आया था उसका माइनस किया, दूसरे में से माइनस किया, तीसरे में से माइनस किया, चौथे में से भी माइनस किया बेटा, पांचवें में से माइनस किया, कर दिया बेटा, कर दिया। अब जो आया है देखो बेटा, अब ये क्या है, एब्सोल्यूट एरर, इसी को कहते हैं बेटा एब्सोल्यूट एरर कहते हैं सभी को। ये जो भी सब आए ना, ये सब एब्सोल्यूट एरर कराते बेटा ये। All these are known as absolute error. And now, now you have to find the value of the average absolute error. तो therefore देखो बेटा, now mean absolute error या एवरेज एब्सोल्यूट एरर। अब जो एब्सोल्यूट एरर मिला है क्या मिला है, जीरो पॉइंट जीरो टू पहला था, फिर जीरो जीरो था, फिर जीरो जीरो था, फिर जीरो जीरो वन था, फिर जीरो जीरो वन था, अपॉन फाइव कर दो बेटा, कर दिया। अब क्या पाए, जो मिला एवरेज एब्सोल्यूट मिला ना, अब यह एवरेज एब्सोल्यूट एरर मिला बेटा, ठीक, ओके। अब देखो बेटा ये हो गया एक आंसर। अब दूसरा, अब कह रहा है कि रिलेटिव एरर क्या होता है, रिलेटिव एरर, तो जो एब्सोल्यूट एरर मिला ना बेटा वह और प्लस अपना, यानी कि ऐसे समझ लो ना बेटा, जो एब्सोल्यूट एरर मिला हमको, जो एब्सोल्यूट एरर मिला डेल्टा, अ, क्या डेल्टा एल मान लें, और जो, जो बेटा हमारा मीन था वह ले लो, और ये कौन सा है, ये एब्सोल्यूट है, एब्सोल्यूट एवरेज एब्सोल्यूट अपन बेटा एवरेज एब्सोल्यूट और अपन एवरेज जो मीन था लेंथ मिला था शुरू में, बेटा zero point zero one, one point five three, एक से कम आएगा ना, एक से कम आएगा, लगभग zero point approx zero point zero one का आएगा। हाँ बेटा, ये मिला हम लोगों को रिलेटिव एरर है यह। अब जब कभी भी ना बेटा रिलेटिव एरर में हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वो बन जाता है परसेंटेज एरर। तो कितने परसेंट है बेटा, सौ से मल्टीप्लाई कर दिया, जीरो पर बेटा जीरो पॉइंट जीरो वन में हंड्रेड से मल्टीप्लाई वन परसेंट, तो परसेंटेज एरर हो गया वन परसेंट। यस, नोट करो बेटा ठीक से, एक बार फिर से देख लो बेटा, हम्म, एक बार फिर से देखिए पूरा क्वेश्चन, एक बार नोट करिए। किसी राड को लंबाई का नाप रहे हैं बेटा और पांच बार नापे तो पांच लंबाई मिली है, one point five one, one point five three, one point five three ना बेटा, दो बार बराबर मिला हुआ है, one point five three, one point five two, one point four five, one point five four, ठीक। जो जैसा वैसा रहने दिए, मान बराबर है ना, तभी कुछ नहीं, कुछ भी करने का नहीं, वैसा रहने देना चाहिए, डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए उसको, बस उसको एक अलग मान करके सॉल्व करते रहिए वैसे। अब तीन चार चीज़ें बतानी थी बेटा। नंबर वन, पहला स्टेप मीन निकालिए, मीन, मीन ऑब्जर्वेशन कितना मिला, मीन वन पॉइंट फाइव थ्री। अब एब्सोल्यूट सबका निकालने के लिए क्या करेंगे बेटा, सभी रीडिंग में से बारी बारी से मीन निकाल, मीन को सब्ट्रैक्ट करेंगे और बार लगा देंगे, यानी कि मैग्नीट्यूड लेना, माइनस प्लस नहीं देखना रहेगा। देखो बेटा, पहला सो मच, इसमें से माइनस किया, दूसरा फिर से जीरो जीरो बराबर है zero zero, one point five two minus one point five three, बेटा माइनस वन आएगा लेकिन माड है तो प्लस वन हो जाएगा। यहाँ पर one point five four, one point five three, zero point zero one आ गया बेटा। अब क्या करें बेटा, ये सभी जो आए हैं वो क्या थे, ये जो आए हैं ना वो सब एब्सोल्यूट एरर थे। अब मीन एब्सोल्यूट करने के क्या करेंगे, अब सभी एब्सोल्यूट जो आए हुए हैं उनको उनका मीन ले लेंगे। और जब ले लेंगे बेटा तो आ जाएगा अप्रॉक्सीमेट लगभग में आएगा जीरो पॉइंट जीरो वन, और मीन से यदि डिवाइड कर दोगे तो यह रिलेटिव बन जाएगा, और उसमें यदि सौ से मल्टीप्लाई कर दो बेटा तो ये परसेंटेज बन जाएगा। ओके, हाँ बेटा, अभी अगला जो एपिसोड आएगा जस्ट इसके बाद, जस्ट इसके बाद में, तो उसमें बहुत सारे हम क्वेश्चन बहुत ही ज़बरदस्त देने वाले हैं बेटा। वीडियो मिलते ही जो पार्ट टू आएगा, पार्ट वन फिनिश करने के बाद में जो पार्ट टू भी आएगा तुरंत, अभी तुरंत आएगा, जब तक आप फिनिश करेंगे पार्ट वन ना तब तक आ जाएगा। और जो पार्ट वन फिनिश कर लिया बेटा तुरंत पार्ट टू तुरंत पढ़ डालिएगा अच्छी तरह से। क्यों? क्योंकि वहाँ पर बेटा वीडियो बहुत लंबा हो रहा है ना, तो मैं रोकूंगा है बेटा, हाँ, और इसी पर मैं इसी लास्ट पेज पे मैं रोकूंगा बेटा। और इसके बाद में जो है मैं बहुत ही ज़बरदस्त अभी आपको देने जा रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चन है बेटा, जस्ट इसी का पार्ट टू। चलो देखो अब सिग्निफिकेंट फिगर्स देखिए, नंबर यहाँ पे कैसे निकालते हैं बेटा, जीरो पॉइंट जीरो सेवन है ना, बेटा बेटा दशमलव पॉइंट के पॉइंट के पहले और पॉइंट के जो बाद होते हैं, मतलब जो जीरो होते हैं बेटा, ठीक, यदि यहाँ पर कोई डिजिट नहीं है तो उस जीरो का कोई मतलब नहीं होता है। तो सिग्निफिकेंट फिगर बेटा, ये नॉट सिग्निफिकेंट, नॉट सिग्निफिकेंट, केवल सिग्निफिकेंट फिगर कितना है, ओनली वन सेवन, दैट इज वन। बेटा टू पॉइंट सिक्स फोर सभी हैं, तीनों हैं बेटा, तीन बेटा। यहाँ पर बेटा, यहाँ पर क्या हो जाएंगे बेटा, यहाँ पर ये पॉइंट है, पॉइंट वाला है ना, और डिजिट के बाद यदि जीरो लगे हुए हों, पॉइंट हो और पॉइंट में डिजिट के बाद जीरो हो, तो सब सिग्निफिकेंट होते हैं बेटा। यानी कि बेटा ये जीरो के पहले का कोई मतलब ऐसा नहीं होता है। अब बेटा two one two three four means four. Next, अब देखो बेटा सभी होंगे वन टू थ्री फोर सब होंगे बेटा, ठीक। अब देखो बेटा यहाँ पर भी ये इंपॉर्टेंट है, वन टू थ्री फोर होंगे बेटा। ये डिजिट कोई और भी यहाँ पर है, शायद यहाँ पर सिक्स फाइव था बेटा, सिक्स फाइव कर दीजिएगा ना बेटा। सब है देखो दो और तीन पाँच है बेटा, यस हो गया बेटा। चलो अब जो देखिएगा यहाँ पर देखो बेटा ये, ये कितने है बेटा, वन टू थ्री फोर बेटा, वन टू थ्री फोर कितने, फोर। क्यों, दशमलव के बाद जीरो का कोई मतलब नहीं होता बेटा। देखो बेटा यहाँ पर, देखो बेटा यहाँ पर देखो बेटा यह ये जीरो, यानी कि यदि डेसिमल ना हो बेटा, डेसिमल यदि न लगा हो तो जितने भी पहले जीरो होते हैं, जितने भी बाद में जीरो होते हैं, वह सभी यूजलेस होते हैं, यानी कि वह सिग्निफिकेंट फिगर में नहीं जाते, यानी कि इनका कोई वैल्यू नहीं है ना बेटा। तो ये कितने हो गए, एट जीरो सेवन, यानी क्या लिख सकते हैं हम इसको, eight zero seven. Significant figure count करो, वन टू थ्री ना बेटा। लास्ट में जो भी जीरो होते हैं, दशमलव वाला यदि नहीं है तो लास्ट में जीरो का कोई मतलब नहीं है। अब यहाँ पर देखो बेटा one two three four five six, ये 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 नॉट सिग्निफिकेंट, तो one two three four five six six. और यहाँ पर बेटा सेवेंटी है, दशमलव लगा हुआ है, हाँ अब क्या काट दूँ, नहीं, ये भी है, ये भी है, ये भी है बेटा, दशमलव वाला है ना, दशमलव के बाद में जीरो जो भी होता है लास्ट में वो सिग्निफिकेंट होता है बेटा। तो देखो यहाँ पे क्या हुआ, फोर, यानी कि दशमलव के बाद जो सिग्निफिकेंट, जो दशमलव के बाद जो जीरो लगते हैं ना लास्ट में, वह उसका एक्यूरेसी बताता बेटा कि वह कितना एक्यूरेट है। तो फिलहाल आज का लेक्चर बेटा आप यहीं समाप्त करते हैं इस लेक्चर को, और इसका यूनिट एंड डायमेंशन का है बेटा, यूनिट एंड डायमेंशन का पार्ट टू मोस्ट इंपॉर्टेंट है बेटा, क्योंकि जो मैक्सिमम न्यूमेरिकल्स हमको कराना है वो सब उसी में है, और इसमें तो मैक्सिमम पोर्शन हम लोग का शुरू में थ्योरी में चला गया है ना, तो थ्योरी से पहले बताना जरूरी था बेटा। अब सिग्निफिकेंट फिगर कैसे देखते हैं, राउंड ऑफ कैसे करते हैं, ये सारी जो न्यूमेरिकल्स है बेटा वो सब अगले पार्ट में आएगा। ओके, बेस्ट ऑफ लक, फिर मिलते हैं next, next unit and dimension का बेटा नेक्स्ट पार्ट। ओके।